नमस्कार साथियों, सुप्रभात। आज विशेष चाय की चर्चा में हमारे खास मेहमान है हर दिल अजीज के नाम से पुकारे जाने वाले प्रभु नारायण मीणा जी। साथियों, विद्यार्थियों, मित्रों, सभी सखाओं, संबंधियों, आपको बताना चाहूंगा कि M study YouTube channel studio में एवरी संडे होने वाली चाय की चर्चा में कोई न कोई खास मेहमान हमारे बीच में उपस्थित होता है। किसी न किसी संदेश के माध्यम से, जागरूकता के माध्यम से कोई न कोई संदेश हम आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। उसी कड़ी में आज हमारे बीच में हैं प्रभु नारायण जी और दीपिका मैम। साथियों, मैं बताना चाहूंगा कि भारतीय संस्कृति जो कि विलुप्त हो रही है और आज हम भारतीय पाश्चात्य संस्कृति का अंधानुकरण कर रहे हैं, कहीं ना कहीं उस अंधानुकरण को बचाने के लिए आप सर का और मैम का बहुत सराहनीय योगदान है। साथियों, मैं बताना चाहूंगा कि आपने काफी लंबे समय से इस संस्कृति को पोषक तत्व के रूप में पोषण देने का कार्य किया है, इसलिए मैं इनको तहे दिल से आभार और अभिनंदन करता हूं। और M study YouTube channel studio में पधारे हैं, उनके लिए मैं तहे दिल से स्वागत करता हूं। और साथियों, जिस प्रकार से आप देख पा रहे होंगे कि M study YouTube channel studio आप लोगों को, जो विद्यार्थी वर्ग है, प्रतियोगी विद्यार्थी हैं, उनको लंबे समय से निःशुल्क प्रतियोगी क्लासें उपलब्ध करवा रहा है। वो चाहे राजस्थान पुलिस की हो, पटवार की हो, ग्राम सेवक की हो, एलडीसी की हो, एसआई की हो या टीचर की हो, सभी वैकेंसी की तैयारी निःशुल्क करवा रहा है। उसी चैनल स्टूडियो में आज हमारे बीच में पधारे हैं श्रीमान प्रभु नारायण जी। और प्रभु नारायण जी और दीपिका मैम का मैं स्वागत करता हूं, तहे दिल से आभार व्यक्त करता हूं कि आपने समय निकाल करके हमारे बीच में पधारा। तो चलते हैं, आज मिलते हैं हमारे प्रभु नारायण जी, जो वर्तमान में राजस्थान पुलिस में इंस्पेक्टर पोस्ट पर हैं और सेवारत रहते हुए भी आपने अपनी संस्कृति को बचाने में बहुत अहम भूमिका अदा की है। तो साथियों, चलते हैं, मिलते हैं प्रभु नारायण जी से।
हाँ, सभी व्यूअर्स को धन्यवाद और स्वागत जो हमारा live देख रहे हैं उनको। हम लोग चूँकि 1 नवंबर को एक live आया था हमारे चैनल पे, उस live में हमने वादा किया था अगर जो सबसे अच्छा कमेंट आएगा उनसे हम मुलाकात करेंगे, और उस मुलाकात में जो सर्वश्रेष्ठ कमेंट आया उनका इनका आया M study वाले सीएल जाट साहब का। तो आज हम उनके यहाँ चाय के लिए आए हैं और चाय के साथ में आप लोगों से भी हमारी मुलाकात इन्होंने तय कर ली भाई आपसे भी हमारी मुलाकात हो, हम जो भी मार्गदर्शन आपको दे सकें, क्योंकि गाँव में जो रहने वाले बच्चे हैं वो जयपुर आके कमरा लेके रह के और यहाँ कोचिंग लेते हैं तो काफ़ी पैसा खर्च होता है जो उनके लिए संभव नहीं है। और ये ऐसा प्लेटफॉर्म उपलब्ध करा रहे हैं M study नाम से, जो निःशुल्क है। आप हर व्यक्ति घर पे मोबाइल तो चलाता है, वीडियो देखते हैं, तो आप M study का जो वीडियो देखोगे तो उसमें आपको हर दिन नए नए अच्छे जो ब्रिलियंट जो टीचर है जो कोचिंग देते रहते हैं अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूटों में, वो यहाँ ऑनलाइन आपको पढ़ाएंगे। तो आपको एक निःशुल्क अध्ययन करने का जो सर्विस में जाने के लिए आपको जो जीके या जो भी सब्जेक्ट है उनका अच्छा नॉलेज यहाँ मिलेगा और आप इनसे ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ेंगे तो लाभ होगा, खासकर उन गरीब छात्रों का जिनके पास आर्थिक स्थिति जिनकी काफ़ी कमज़ोर है, कोई साधन नहीं है उनके पास, वो इस M study से जुड़कर अपना भविष्य सुधार सकते हैं। और इसमें निरंतर आप जुड़े रहें और ये आपको आगे इनमें नए नए चीज़ आपके सामने लाएंगे जिससे आपको बहुत लाभ होगा।
जैसा कि साथियों साहब ने बताया, बहुत अच्छी बात है कि मैं तो ये कह सकता हूं कि साथियों की कहीं न कहीं संघर्ष बहुत अच्छी मंजिल दिलाता है। और संघर्ष की कड़ी में साहब के बारे में बताऊं साथियों कि दी प्रभु नाम से एक यूट्यूब चैनल है और उस यूट्यूब चैनल को आप निश्चित देखेंगे और देखने के बाद में आप पाएंगे कि आज वास्तव में भारतीय संस्कृति को बचाने की आवश्यकता है, क्योंकि भारतीय संस्कृति में विदेशी संस्कृति है, जो पाश्चात्य संस्कृति है, उसको हम बिना देखे अंधानुकरण कर रहे हैं। कहीं ना कहीं हमें बचाने की आवश्यकता है और उस बचाने की कड़ी में एक संदेश के रूप में, जागरूकता के रूप में सर का और मैम का बहुत सराहनीय योगदान है। तो साथियों, वीडियो में हम live हमारी स्क्रीन के माध्यम से हम आप देखना चाहते हैं कि किस प्रकार से सर का और मैम का हमारी संस्कृति को बचाने में योगदान है। मैं एक बार पुनः M study YouTube channel में आप पधारे उसके लिए तहे दिल से आभार और अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। और अब जानते हैं कि किस प्रकार से सर का और संस्कृति बचाने में अपना योगदान रहा है।
सभी जुड़ने वाले मित्रों को राम राम। और नारायण जी आपको भी राम राम, समी मीणा जी आपको भी राम राम,
सम्मी मीणा जी, पंडित शैलेंद्र गौड़ जी नमस्कार सर।
पंडित शैलेंद्र मोर जी गौड़ जी आपको भी नमस्कार। सभी मित्रों को नमस्कार। हालांकि सबका नाम नहीं भी पढ़ पाऊँ तो आप क्षमा करना। अब मैं आपको लोक संस्कृति के बारे में कुछ जानकारियां देना चाहूँगा, क्योंकि लोक संस्कृति उन जनमानस में जो बसने वाली लोकगीत मानो, उनके नृत्य मानो, उनकी वेशभूषा मानो, जो भी है वो सारा लोक संस्कृति है। क्योंकि हम लोग शहरों में आके बस गए और जो उस लोक संस्कृति के पोषक असली है, जो उनका पहनावा है, उनका गायन शैली है, उनका नृत्य शैली है, उनको हम गंवारपन समझने लग गए, जो एक बहुत बड़ी भूल है। क्योंकि लोक संस्कृति वो आत्मा है जो आपका अस्तित्व तय करती है और भारतीय लोक संस्कृति का जो मूल आधार है वो लोक संस्कृति है। इसलिए लोक संस्कृति के लिए काम करना कोई गंवारपन नहीं है, ये बहुत ही ज्यादा समझदारी का काम है और हमारी पुरातन जो संस्कृति है उसको बचाने का एक वो है। क्योंकि यहाँ विभिन्न भारत के अंदर विभिन्न जातियां निवास करती है, विभिन्न समुदाय निवास करते हैं, उन सबकी अलग अलग लोक संस्कृतियां हैं, पर वो मिलके ही भारतीय लोक संस्कृति का रूप लेती है। तो हम अगर उनकी लोक संस्कृति को नहीं बचाएंगे तो भारतीय लोक संस्कृति का अस्तित्व खतरे में आ जाएगा। इसलिए हम उन के लिए काम करें, उनको प्रोत्साहन दें, क्योंकि जैसे पंजाबी लोकगीत है वो भी ग्रामीण लोक संस्कृति का ही हिस्सा थे कभी, पर जो पढ़े लिखे लोगों ने उनमें हिस्सा लिया, आज उस लोक संस्कृति को उन्होंने वर्ल्ड लेवल पर ला दिया। मैं नमन करता हूँ कालबेलिया नृत्यांगना गुलाबों को, जिन्होंने एक छोटे से समुदाय से निकलकर और उस लोक संस्कृति को विश्व स्तर पर लाके खड़ा कर दिया। तो ऐसे लोग जो लोक संस्कृति के लिए काम करते हैं उन सबको मेरा नमन है और सभी लोगों द्वारा उनको समर्थन देना चाहिए और सपोर्ट करना चाहिए, क्योंकि लोक संस्कृति जो विषय है इससे ब्रॉड विषय है, इसमें सब चीजें आती है और हम लोगों का उसका कदर करना चाहिए, क्योंकि उसका कदर नहीं किया तो आप अपने आप को खोखला साबित होंगे दूसरों के सामने, क्योंकि जब आपकी संस्कृति नहीं बचेगी तो आपका कुछ नहीं बचेगा। इसलिए जो भी पढ़ने वाले बच्चे हैं, उन पढ़ने वाले बच्चों को मैं ये कहना चाहूंगा कि वो अध्ययन पर पूरा ध्यान रखें, क्योंकि सबसे पहला काम है शिक्षा। शिक्षा अर्जित करना पहला काम है, उसके साथ लोक संस्कृति है। पर शिक्षा अगर आपने प्राप्त कर ली है तो डॉक्टर अम्बेडकर ने संविधान जिन है उन्होंने कहा था अगर शिक्षा वो शेरनी का दूध है, जो पिएगा वो गुर्राएगा। इसलिए शिक्षा का तो हमको मूल आधार रखना ही है, और शिक्षा तय ये हो कि वो सबको मिले, और सरकारें उनके लिए प्रबंध कर रही है। साथ ही हम इसको नौकरी लेवल पर अगर ले जाते हैं, सर्विसेज में अगर आने का जहां प्रश्न उठता है, वहां हर नौकरी के लिए कंपटीशन है और वहां हमको कोचिंग करनी पड़ती है। और सबसे जो दुर्भाग्य वो है जो गरीब बच्चे हैं जिनका किसी का सहारा नहीं है, वो गांव में रहते हैं और गांव में रहने के दौरान उनको वो सुविधाएं नहीं मिल पाती है जो शहर में रह के जो सुविधाएं प्राप्त होती है। तो वो लोग ये जो एम कोचिंग स्टडी है इसके माध्यम से वो घर बैठे ही इसको प्राप्त कर सकते हैं। साथ में मैं लोक संस्कृति को इसलिए जोड़ रहा हूँ क्योंकि मैं उससे जुड़ा हुआ हूँ। लोक संस्कृति आपको मानसिक रूप से वो ताकत प्रदान करेगी, क्योंकि संगीत मानसिक स्वास्थ्य की सबसे बड़ी दवा है।
जी।
तो मानसिक स्वास्थ्य के लिए आप संगीत सुने, उसका लाभ उठाएं, और जैसे शरीर को व्यायाम की जरूरत है वैसे ही मानसिक उसको ताकत को बढ़ाने के लिए ये व्यायाम भी जरूरी है। इसलिए मनोरंजन भी जरूरी है और उसके लिए लोक संस्कृति आपके लिए महत्वपूर्ण है। उसको सुने, बाद में अध्ययन भी करें। अध्ययन का लाभ ये होगा कि आपका जीवन संवरेगा। लोक संस्कृति का लाभ ये होगा कि आपकी आत्मा बचेगी, आपके पुरखों का जो एक परंपरा, एक निशानी है वो आपके साथ रहेगी, जो आपकी पहचान कायम करेगी।
अवधेश बाहुबली जी, आपने राजस्थान की संस्कृति को विश्व लेवल पर प्रस्तुत किया है, इसके लिए आपको धन्यवाद।
देश।
और Charan Singh ji good morning,
Good morning Charan Singh ji, good morning.
Ram Ram ji.
Ram Ram ji, आप राम राम करे जाओ सबसे।
हाँ, शशिकांत शर्मा जी धन्यवाद, thank you, आपको इन्होंने ग्रेट बोला है।
Thank you, thank you.
<laughs> और जगत मिथ्या बाबा जी राम राम।
Ram Ram Jagat Mithya Baba ji, Ram Ram. आप काफी समय से जुड़े हुए हो, <laughs> जानते हो आप मेरे को। <laughs> हाँ, रामकेश जी लाल सोट से।
हाँ जी, इतनी।
हाँ, और लोगों को शेयर करते जाओ आप, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़े और ज्यादा से ज्यादा लोग इसका लाभ ले। M study निःशुल्क है और मेरा जो उद्देश्य है वो हमेशा ये रहा है कि मैं समाज के काम आऊँ किसी भी कार्य में, तो ये एक वेलफेयर का काम है, इसलिए मैं इस वेलफेयर के काम से भी आके जुड़ा हूँ, ताकि हमारे उन लोगों को जो गांव में रहते हैं उनको फायदा मिले, गरीब बच्चों को फायदा मिले, और वो ऑनलाइन मोबाइल पे वहीं बैठे बैठे यहाँ से डायरेक्ट आप अच्छे अच्छे जो व्याख्याता है उनके व्याख्यान सुने, समझे और आप कामयाब।
बिल्कुल, M study का बहुत धन्यवाद है कि जो बच्चे पढ़ नहीं पा रहे, शहर में आके कमरा लेकर नहीं रह पा रहे, वो वहाँ पर बैठे बैठे अपने घर पे भी अपना जो कोर्स है वो पूरा कर सकता है। और वैसे ही अपने दिमाग को फ्रेश करने के लिए हमारा वीडियो भी देख सकते हैं, जिससे <laughs> एक कई ऐसे उदाहरण आए जो बीमार लोग हैं, उन्होंने कईयों ने अपना बताया कि हमारे घर में ऐसे था और आपका वीडियो देख के, आपका चेहरा देख के उससे हमें इतनी खुशी मिली है। तो
हाँ, वो जो उदाहरण है जो मैम बता रही है, मैं वो उदाहरण आपको बताना चाहूँगा। ये जो चेहरा है हमारा, ये सब आपके समर्थन का ही है, इसी से हमको खुशी मिलती है और वो खुशी हम सबको बांटते हैं। और इस खुशी को देखकर बहुत से जो परिवार है जो गम में डूबे हुए थे, उन लोगों को एक सकारात्मक ऊर्जा मिली है। उनमें मैं एक तो कोटा के एक परिवार का उदाहरण देना चाहूँगा। सुरेंद्र जी का परिवार है वो, तो उनका 12 साल से उस परिवार में हंसना बंद कर दिया था, हंसना बंद कर दिया था। ऐसी दुर्घटनाएं, ऐसे घटनाएं उनके परिवार में हुई थी, तो वो लोग गम में डूबे रहते थे। कभी अब एक साल पहले उनको हमारा कोई वीडियो मिल गया, तो जो हमारा जो प्रस्तुतिकरण और हमारा जो चेहरे का हाव भाव वो देखकर वो इतने प्रभावित हुए, अब उन अंदर से उनके खुशी आई। और वो जो बच्चा मानसिक रूप से थोड़ा कमजोर हो गया था, वो वापस सकारात्मक उसके चेहरे पर खुशी आ गई। और एक उदाहरण ये भी, उनकी पढ़ी लिखी मिसेज थी वो भी चले गई थी, तो वो वापस आ गए। अब पूरा परिवार इस समय बहुत खुश है और वो तहे दिल से हमारा शुक्रिया अदा कर रहे हैं कि आपने हमारे परिवार को खुशियां दी है, हमारे लिए आप एक अवतार हो।
हाँ, खुश रहता है,
क्योंकि मैं मेरे मुंह से ये बात कर रहा हूँ तो मुझे ज़्यादा अच्छी नहीं लग रही, पर वो लोग कहते हैं, ये रोज़ कहते हैं। ऐसे ही 2-3 और उदाहरण है, 2-3 ऐसे हैं जो लकवा के वो थे और वो गम में रहते थे। मतलब मेरा ये है कि आप जैसी भी स्थिति में रहो, खुशी से रहो। आप किसी को खुशी नहीं दे सकते तो दुख न दे। दुख इसलिए नहीं दे क्योंकि आपका मायूस चेहरा ही तो दुख देता है किसी को। अगर ये उदास है तो अगला भी उदास होगा। आप अगर हंस के बात करोगे, लोगों के साथ हंस के व्यवहार रखोगे तो अगला अपने आप ही खुश होगा। कई लोग हमको ये कहते हैं कि आप हमारे घर आया करो, हम आपके आने से ही हमको एक ऊर्जा मिलती है खुश रहने की, रिचार्ज होते हैं हम।
<laughs> रिचार्ज हो जाते हैं हम। <laughs>
<laughs> हमारे पारिवारिक जो, हाँ, जैसे दो पति पत्नी आपस में कई झगड़े होते रहते हैं, तो वो एक प्रेरणा ये भी हमसे ले सकते हैं अगर हम कैसे खुश रहते हैं। दोनों जॉब में होते हुए भी हम लोग राजी खुशी परिवार के साथ रह रहे हैं, अच्छे खुशी रह रहे हैं और सब लोगों को हम खुशी भी दे रहे हैं, साथ में लोक संस्कृति बचा रहे हैं।
और पढ़ाई से संबंधित एक सबसे बड़ा उदाहरण हमारे जो जिन्होंने अभी IAS academy में डांस किया है, दिलखुश मीणा जी, उनके एक वचन थे कि आप लोग, उनकी जो बात थी वो कह रहे थे कि आप लोगों का जब मैं पढ़ाई करते टाइम जब तैयारी कर रहा था उस टाइम जब पढ़ते पढ़ते थक जाते थे हम लोग, तो आप लोगों का वीडियो देखकर हम वापस फ्रेश हो जाते थे और दोबारा पढ़ना शुरू कर देते थे। ये एक सबसे बड़ा उदाहरण है उनका।
हाँ, वो उनके मुंह से कही गई है।
<laughs>
चौथ का बरवाड़ा में कार्यक्रम था, उसमें दिलखुश जी भी आए थे और दिलखुश जी भी वो है जो इंटेलिजेंट तो है ही है, वो तो साबित कर ही दिया। अगर अभी वो मंसूरी में ट्रेनिंग कर रहे हैं, पर वो लोक संस्कृति के भी बहुत प्रेमी है, तो उनका जुड़ाव मेरे से था पहले से ही। चौथ का बरवाड़ा में उनकी पहली मुलाकात मेरे से हुई, तब उन्होंने ये चीज़ कही, अगर आप कहीं न कहीं हमारे प्रेरणा स्रोत रहे हैं और हम जब पढ़ाई से थकते थे तो आपसे रिचार्ज होते थे और ये परिणाम जो IAS बनने का है उसमें कहीं न कहीं आपका भी योगदान है। तो हमें इस चीज़ का गर्व है कि हमारे जो छात्र है, बच्चे हैं, हमारे मित्र है, हमारे जो परिवार है, वो सब लोग हमसे प्रेरणा ले रहे हैं और उनको एक सकारात्मक ऊर्जा हम दे पा रहे हैं, साथ में लोक संस्कृति को हम बचा भी पा रहे हैं। तो उसमें सभी लोगों का हमको बड़ा सहयोग और समर्थन मिल रहा है। बहुत सारे यूट्यूब चैनल है लोकगीतों के, बहुत सारे मित्र गायक कलाकार है, जिसमें अच्छे अच्छे नाम ले सकता हूँ मैं। विष्णु मीणा जी है, काना रामथली जी है, रामू मास्टर जी है, और भी बहुत सारे लोग हैं जिनका सबका नाम सुरेश सोनंदा जी है, बहुत सारे हैं और कई चैनल वाले भी लोग हैं जो हमको बहुत सहयोग कर रहे हैं और हम उस सहयोग का उन लोगों को पूरा लाभ भी दे रहे हैं। लाभ का मतलब ये है, अगर उनका एक पूरा हम सम्मान करते हैं और उनके सम्मान से ही हम समाज को विभिन्न प्रकार के मैसेज देते हैं। हमारा लोकगीतों में आने का एक तो लोक संस्कृति बचाना है, दूसरा सामाजिक संदेश देना है और उन सामाजिक संदेशों में प्राथमिकता पे जो हम रखते हैं वो है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, और उसको हम असली जीवन में जी भी रहे हैं, क्योंकि हमारे दो लड़कियां ही हैं और उन दो लड़कियों को हम परवरिश देकर आगे उनका भविष्य अच्छा बनाने का पूरा प्रयास कर रहे हैं और सब लोगों को प्रेरणा ये दे रहे हैं कि बेटी भी नाम कर सकती है। हमारे एरिया में हमारी बेटी सिलेक्शन हुआ है उनका MBBS में नीट के थ्रू। अभी वो अध्ययन के लिए मेडिकल कॉलेज में प्रवेश ले लिया है उन्होंने। तो बेटी को हम सक्षम भी बना रहे हैं और इसका मैसेज भी दे रहे हैं। कोई भी ये नहीं समझे अगर बेटी एक दुर्भाग्य है परिवार का, बेटी संवारती है परिवार को भी और नाम भी करती है। अब वो पहले वाला जमाना नहीं रहा जब हमको पूरा शारीरिक मेहनत से काम करना पड़ता था और उसके लिए पुरुष की आवश्यकता ज़्यादा होती थी। तो वो मानसिकता आप छोड़ें और बेटा बेटी में कोई फर्क न समझे। जिसके बेटी है वो भी उतना ही उनको सम्मान दे। बेटा की चाहत में आप अपना भविष्य न कर खराब करें और बच्चों का भी भविष्य खराब नहीं करें। दूसरी चीज़, एक सामाजिक बुराई दहेज प्रथा। मैं सभी जो नौकरी लगते हैं नए बच्चे, उन सबसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा, निवेदन भी करूंगा, अब वो ये ज़्यादा से ज़्यादा मैसेज दें, बिना दहेज शादी करें, क्योंकि आप खुद सक्षम हो। दहेज के पैसे से कितने दिन जीवन जीना है आपको। आप लोग इस बुराई को समाज से जड़ से खत्म करने के लिए कार्य करें और ये मेरा समर्थन भी करें, क्योंकि मैं भी इसी मुहिम को चला रहा हूँ। और आप मेरे चैनल पे ऐसे दहेज के खिलाफ जो लोगों ने काम किया उनके आप वीडियो देख सकते हैं और मैं उन पर डांस किया है, मैंने लोक नृत्य किया है। और दूसरी ये है जो अभी दहेज का तो है ही है, इसके अलावा शिक्षा का भी काफ़ी मैंने ऐसे वीडियो बनाए हैं जो आपको प्रेरित करेगा। अगर पढ़ना हमारे लिए सबसे महत्वपूर्ण है, पढ़ोगे तो जानोगे और जानोगे तो मानोगे, तब जाके आपका भविष्य तय होगा। इसलिए शिक्षा ही सबसे मूल आधार है हमारा, इसलिए उसी के लिए M study में आया हूँ मैं, ताकि आपको उस M study से लिंक कर सकूं और आपका भविष्य बन सके। ये मेरे शुभकामनाएं आपके साथ रहेगी। अगर आप M study से अध्ययन करें और अध्ययन करके अपना भविष्य संवारें।
Dipendra ji thank you. Naresh Meena ji Ram Ram ji.
Ram Ram Naresh ji.
Lokesh Khedi ji कह रहे हैं आपके डांस को देखकर ही मन प्रफुल्लित हो जाता है सर जी, धन्यवाद जी।
हाँ धन्यवाद जी। ये जो राम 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 राम।
सौरभ मीणा जी राम राम। हाँ, लोकेश खेड़ी जी का जवाब दें।
हाँ लोकेश जी, ये जो हम सकारात्मक ऊर्जा दे रहे हैं, मन प्रसन्न करने का कार्य कर रहे हैं, ये है अध्ययन में भी कहीं न कहीं ऊर्जा देता है। और जो भी अध्ययनरत छात्र है वो इसमें मानसिक रूप से सक्षम तैयार होते हैं अध्ययन के लिए, क्योंकि वो पढ़ते पढ़ते थक जाते हैं। हम उनका मनोरंजन करते हैं, उनको लोक संस्कृति का ज्ञान देते हैं, सामाजिक संदेश देते हैं। तो ये जो कार्य है इसको कोई ये ना समझे। एक तो हम लोगों ने मानसिकता बना रखी है, गांव का गंवार, घाघरा लुगड़ी पहनने वाला, साफा धोती पहनने वाला, मतलब घाघरा यूं मानते हो वो अनपढ़ है।
<laughs> मतलब वो पहचान ही बना रखी है, अगर लहंगा लुगड़ी पहन रखे हैं तो वो अनपढ़ है वो औरत।
और फिर ये जो लोक संस्कृति का जो काम करते हैं या गाते हैं या नाचते हैं, ये लोक संस्कृति के वाहक लोग हैं, पर उनको हम वो सम्मान नहीं देते जिसके वो हकदार है, क्योंकि अस्तित्व हमारा उन्हीं के कारण है, चाहे वो पढ़े लिखे हो चाहे वो अनपढ़ हो। पर मेरा आपको संदेश ये है, अगर पढ़े लिखे लोगों को भी लोक संस्कृति का सम्मान करना चाहिए।
क्योंकि लोक संस्कृति आत्मा है आपके समुदाय की, इस राष्ट्र की, इस राज्य की। इसलिए इस लोक संस्कृति का सम्मान करना तो आपका दायित्व होना चाहिए, आप नौकरी पे हो और चाहे नहीं हो, क्योंकि लोक संस्कृति कभी भी गलत संदेश नहीं देती, वो सकारात्मक संदेश देती है। उसमें मानवीय तत्व मौजूद होते हैं जिससे राष्ट्र निर्माण होता है, और वो राष्ट्र निर्माण का कार्य लोक संस्कृति करती है, न केवल एक समुदाय की, वो सभी समुदाय की। क्योंकि मैं एक समुदाय से जुड़ा हुआ हूँ, मीना से, तो मैं उस लोक संस्कृति का प्रतिनिधित्व करते इसमें योगदान दे रहा हूँ राजस्थानी लोक संस्कृति में। और राजस्थानी लोक संस्कृति में योगदान देने का मतलब भारतीय लोक संस्कृति में योगदान देना।
एक सुनील सिरोवा जी पूछ रहे हैं, मतलब ये आप सुनील जी, आप अगर deeprabhudancestudio नाम से चैनल खोल के देखेंगे और उसमें दीप्रभु जी का इंटरव्यू देखेंगे तो आप सब कुछ उसमें आपको सब कुछ मिलेगा जो आप पूछना चाह रहे हैं।
हाँ, एक उसमें वीडियो है जिसमें हमने सवालों के जवाब दिए हैं। जो भी प्रश्न है, हम कौन है, कहाँ के रहने वाले हैं, हमारा क्या स्थिति है, हम करते क्या है, वो सारा ये इस चैनल पे क्यों आए और क्यों बनाते हैं हम, मकसद क्या है हमारा।
मकसद क्या है हमारा इस पे आने का।
हमारा मेन मकसद तो ये है कि हम उन लोगों को जागरूक करना का काम कर रहे हैं जो मतलब भाषण सुनने में ज़्यादा रुचि नहीं रखते और लोक संस्कृति <laughs> और हाँ,
हाँ, और वो अपनी संस्कृति भूलते जा रहे हैं। नई पीढ़ी को संस्कृत का ज्ञान कराने का हमारा मकसद है, जो हम इसके माध्यम से आप लोगों तक पहुंच रहे हैं।
मंच पे नाचना या ऑनलाइन नृत्य प्रस्तुत करके सब लोगों तक पहुंचाना वो भी हिम्मत का काम है। या क्या खुद की औरत कहीं नाच ले तो उसको ही <laughs> कूट देते हैं लोग।
कल एक वीडियो देखा था।
<laughs> मतलब अभी मानसिकता सुधरी नहीं, अगर औरत दूसरों के सामने नहीं जाए, हम चाहे दुनिया में घूम ले। तो मैं उनको ये संदेश देना चाहूंगा कि औरत आदमी दोनों समान। ये पुराने टाइम की बात है जब हम उस जमाने में जी रहे थे। आप संविधान पढ़े, संविधान के अंदर ये अगर महिलाओं को सबसे पावरफुल अधिकार दिए तो वो संविधान है, और हम उस संविधान का पालन करके भारत का नागरिक बनना है और उस नागरिक के नाते ही महिला का सम्मान करना है। नारी शक्ति हमारे लिए सब कुछ है, इसलिए उसका सम्मान करना हमारा पहला दायित्व है। क्योंकि आपकी आधी आबादी को आप अगर दरकिनार कर दोगे तो वो राष्ट्र निर्माण हो सकता नहीं, वो राष्ट्र श्रेष्ठ नहीं हो सकता, वो राष्ट्र विश्व लेवल पर अपना परचम नहीं पहना सकता। इसलिए आधी आबादी को पूरी आजादी दे और उस आजादी के साथ उनका सम्मान भी करे।
मुरारी मीना जी, धन्यवाद जी, आपने बेहतरीन जोड़ी का एक खिताब दिया है हमें, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
मुरारी जी, बेहतरीन जोड़ी आप लोगों ने ही बनाया है हमको। आप लोगों का स्नेह, समर्थन और सहयोग ये हमारी ऊर्जा है और इस ऊर्जा से ही हमारे चेहरे पर चमक है और वो चमक रिफ्लेक्ट होकर आप तक आ रही है और आपको खुशी दे रही है। ये हमारे लिए सबसे खुशी है।
मेरा नाम प्रभु नारायण, आप दीप्रभु जो नाम चैनल का है उसमें दीपिका इनका नाम है और प्रभु नारायण मेरा नाम है। मैं रहने वाला कोट खावदा के पास में मेरा गांव है भगवतपुरा। अभी रेवेन्यू रिकॉर्ड में उसका गांव का नाम है भगवतपुरा। मैं भी एक गरीब परिवार से ही निकला हुआ हूँ, क्योंकि ये जो काम है ना वो आदमी ही कर सकता है जो उन परिस्थितियों में से गुजर के बाहर आया है, जिसको उस व्यवहार का ज्ञान है, उस लोक लाज का ज्ञान है, उस लोक संस्कृति से उसकी आत्मा से जुड़ाव है। तो मैं बचपन से गांव के अलाव में बैठता था, बड़े बुजुर्गों के सानिध्य में रहता था। बड़े बुजुर्ग जो मेरे गांव के हैं उनके साथ सबसे ज्यादा अगर छोटा बच्चा बैठने वाला था तो वो मैं ही था। और उनसे जो बचपन में मुझे जो ज्ञान मिला, जो उनकी आपसी चर्चा का जो ज्ञान मिला, उन्होंने उसी ज्ञान ने मुझे इतिहास और लोक संस्कृति की तरफ प्रेरित किया है। तो मैं इतिहास का लेखन का कार्य भी करता हूँ और ये लोक संस्कृति का कार्य भी करता हूँ। इस लोक संस्कृति के कार्य के दौरान ही मैं इसका PhD का कार्य भी कई बच्चों को सहयोग दे रहा हूँ। और उनमें से सीमा मीणा जो सिकराई की रहने वाली है और JNU से जो PhD जिन्होंने कंप्लीट करी है मीणा लोकगीत लोक संस्कृति के बारे में, उन का भी मैंने सहयोग किया है। और एक कोटा से कर रही है अनीता मीणा जी और एक रामधन जी मीणा गोवा से कर रहे हैं। ये लोकगीतों में ही लोक संस्कृति पे PhD कर रहे हैं। बाकी इतिहास पे PhD करने वालों में एक संतोष मीणा जी है टोंक से, वो शायद टोंक कॉलेज में व्याख्याता है। और ऐसे ही बहुत सारे लोग हैं जिनका मैं सहयोग करता रहा हूँ। और लेखन और इस लोक संस्कृति में मेरी रुचि रही है और हर समुदाय के साथ मेरा अच्छा व्यवहार है, क्योंकि मेरे चैनल पे हमारी कम्युनिटी से ज़्यादा दूसरे लोग मेरा समर्थन करते हैं। यही एक मेरी सफलता का राज है। अगर मैं उस संस्कृति को एक घेरे में कैद थी उसको मैं थोड़ा बाहर निकाल रहा हूँ और दूसरे लोगों से भी वो सम्मान दिला रहा हूँ जिसकी वो हकदार है। आप लोग समर्थन करते रहें। साथ में मैं MSTD को नहीं भूल सकता हूँ, क्योंकि MSTD वो प्लेटफॉर्म है हमारे लिए जो हम देहाती, ग्रामीण, गरीब, किसान, मजदूर, इनके जो बच्चे हैं वो भी शिक्षा लेकर और अपना परचम फहराए, अपनी घर की स्थिति सुधारे, तो उनको ये फ्री कोचिंग कराते हैं ऑनलाइन। ऑनलाइन वीडियो मेरे देखते हो आप, तो मेरे वीडियो देखने वालों से मैं ये निवेदन करूंगा कि वो MSTD का अध्ययन भी करें।
हाँ बिल्कुल,
आप उसके लिए एक घंटे का टाइम निकालें, जब भी फ्री में फायदा मिल रहा है।
फ्री में फायदा मिल रहा है आप लोगों को, घर बैठे, ना कहीं आने जाने का टेंशन।
आप ये जो बेहतरीन व्याख्याता है, जो इन विषयों के बेहतरीन व्याख्याता है, उनको यहाँ बुलाते हैं और उनसे व्याख्यान दिलाते हैं। तो आप घर बैठे आनंद से उनको पढ़े। जब आप पढ़ते पढ़ते थक जाए तो मेरा वीडियो देख ले, तो आप रिचार्ज हो जाओगे, फिर इनका देख ले, तो इससे आपको दोहरा लाभ होगा। मानसिक रूप से आप सशक्त होंगे और ज्ञान के रूप में आप ताकतवर बनेंगे, ज्ञान के रूप में, और वो आपको सफलता के चरम तक पहुंचाएगा। और ऐसे उदाहरण भी है बहुत सारे लोग, जिन परिवारों को खुशी भी मिल रही है, जो बच्चे सफलता भी प्राप्त कर रहे हैं, कहीं न कहीं वो हमको प्रेरणा स्रोत मान रहे हैं।
हाँ,
ये हमारे लिए सौभाग्य की बात है। अगर हम उस काबिल बने, अगर हम आपको कुछ दे सके, आपको खुशी दे सके, आपको लोक संस्कृति का बचाने का एक प्लेटफॉर्म दे सके और बच्चे जो अध्ययन कर रहे हैं उनको प्रेरणा दे सके।
लोकेश खेड़ी जी कह रहे हैं सवाई माधोपुर और जयपुर की इस जोड़ी ने संस्कृति को जिंदा कर रखा है।
<laughs> सवाई माधोपुर और जयपुर का ये संगम है <laughs> और इस संगम ने वैसे तो समर्थन आपका रहा है, स्नेह आपका रहा है, और हाँ, इससे हमने जो किया है वो सब आपका है, हमारा कुछ भी नहीं है।
<laughs> बिल्कुल, आप लोगों के समर्थन के बिना ये संभव नहीं हो सकता था।
हम अब तक जो भी कर रहे हैं वो सब सबके लिए कर रहे हैं, हमारे लिए हम कुछ ही नहीं कर रहे हैं। <laughs> मतलब आप किसी की विशेष जानकारी लोगे तो आपको पता लगेगा हमने हमारे लिए कुछ नहीं किया, जो कर रहे हैं वो सबके लिए कर रहे हैं।
नरेश सोतोली जी,
और हम ये चाह रहे हैं कि हम जिन परिस्थितियों से निकल के आए हैं उन परिस्थितियों में दूसरे जो बच्चे रह रहे हैं वो भी सक्षम बने और वो भी ऐसा प्लेटफॉर्म अर्जित करे जिससे लोग उनको जाने और लोग उनसे प्रेरणा ले। तो आप लोग हमको इतना प्यार और स्नेह देते हो, उसके लिए मैं आपका धन्यवाद देता हूँ।
ये नरेश सोतोली जी धन्यवाद सर।
मैं नरेश सोतोली जी धन्यवाद जी,
राम सिंह चौधरी जी।
राम सिंह चौधरी जी धन्यवाद,
<laughs>
अजय रामजी लाल जी सरपंच साहब जुड़ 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 देवगांव वाले कहाँ चले गए चुड़के, <laughs>
देवगांव वाले। <laughs>
मूलचंद जी हरिनारायणपुरा वाले मूलचंद जी थानेदार साहब धन्यवाद साहब। और बोलते रहो।
ठीक है,
हाँ, दूसरी चीज एक और बताना चाहूंगा आपको मैं, आप देखो क्या कि संस्कृति का सम्मान करोगे तो परिवार का सम्मान करोगे, क्योंकि कई घर वाले ऐसे हैं जो घाघरा लुगड़ी या धोती कमीज पहन के आपके यहाँ आ जाते हैं बड़े लोगों के अंदर, तो वो यूँ सोचते हैं यार हमारी तो इज्जत ही घटा दी इन्होंने। इज्जत नहीं घटाई दी, वो सम्मान है आपका, वो लोक संस्कृति है आपकी, वो परंपरा और वो अदब आपके पास रहनी चाहिए।
<clears throat> रमेश कुमार जाट जी राम राम जी।
उससे राम राम जी जाट साहब, राम राम।
रोशन बस्ती जी राम राम साहब।
रोशन बस्सी जी, इसको शेयर करो आप। रोशन जी आप तो जुड़े हुए हो, शायद फेसबुक पर भी जुड़े हुए हो रोशन जी।
जगदीश जी राम राम।
हाँ, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को लाभ मिलना चाहिए। सीएल जाट साहब अपने क्षेत्र बस्सी के चैनपुरा गांव के रहने वाले हैं और इनकी एक अच्छी सोच है, अगर वो अपने देहाती लोगों को एक अच्छा प्लेटफॉर्म दे सके, उन लोगों को सक्षम बना सके, तो ऐसे लोगों का हमको भी सहयोग करना है और इनके कार्य को हम सब लोगों तक पहुंचाना है। और सब लोगों तक पहुंचाओगे इस कार्य को तो उन देहाती ग्रामीण लोगों को फायदा मिलेगा, उन बच्चों को फायदा मिलेगा जिनको उम्मीद नहीं कहीं से भी अगर हम क्या करेंगे।
रामेश्वर जी, सुमेर जी, राज गांधी जी राम राम जी।
राम राम जी। मैसेज।
और हाँ जी, महावीर गोदारा जी ने लिखा है, आज हम बहुत सौभाग्यशाली है जो इस शक्ति पुंज जोड़ी के दर्शन हुए, आपको नमन और सादर प्रणाम।
गोदारा जी प्रणाम प्रणाम।
बहुत बहुत बड़ी उपाधि दी है सर।
<laughs> हाँ जल्दी जल्दी आने दो, कमेंट आने दो, जब भी तुमको पता लगेगा।
अनिशा चौधरी जी मजा आ गया sir.
हाँ <laughs> Thank you thank you.
Ram Pratap Meena ji Ram Ram. Anisha Chaudhary ji thank you.
हाँ दूसरे लोगों को भी जोड़ते रहो, दूसरे लोगों को जोड़ते रहो और शेयर करते रहो।
Satpal ji good morning. Ratan Lal ji Jat very good, thank you sir. Ramesh Kumar ji,
हाँ धन्यवाद रमेश जी, धन्यवाद।
Kalu Ram ji Jat,
Kalu Ram ji Jat धन्यवाद सर।
रमेश कुमार जी,
रमेश जी धन्यवाद आपको भी।
राजू जाट जी राम राम।
राजू जाट जी आपको धन्यवाद। राम राम जी। आप शेयर करते रहो, मतलब आप इस
<laughs> रमेश कुमार जी जाट thank you.
ये सबका दायित्व है, सबका दायित्व है, जो भी जुड़ रहे हैं उनका दायित्व ये है कि कम से कम वो 10-20 लोगों को तो शेयर करे ही करें। वैसे ज्यादा करे तो और ज्यादा अच्छी बात है।
Chauthmal Meena ji है राम सिंहपुरा के, राम राम जी।
हाँ चौथमल जी राम राम,
कालू राम जी जय हो।
कालू राम जी राम राम। आप लोग ये लिखेगा आप हमसे ऑनलाइन मिलके कैसा लग रहा है।
नरेश, हाँ नरेश मीना जी आप चैनल पे जाएंगे तो सब कुछ आपको पता चल जाएगा, सवाई माधोपुर में कहाँ से है, क्या गोत्र है।
हाँ सवाई माधोपुर में, ये सवाई माधोपुर में मलारना चौड़ से है। मलारना चौड़ में मरमट इनका गोत्र है और जसराम जी सेक्रेटरी साहब है <laughs> उनके पिताजी है। <laughs>
कपिल सोनी जी हाय। लोकेश खेड़ी जी लिख रहे हैं लहंगा लुगड़ी का कमाल तो IAS academy में भी धूम मचा रहा है सर जी। दिल खुश जी बहुत ही शानदार उदाहरण है।
हाँ
हाँ जी बिल्कुल।
दिलखुश जी हमारे चहेते हैं और रिश्ते में वैसे मेरे गोत्र के हिसाब से साले भी लगते हैं। बुरी पहाड़ी के रहने वाले, मरमट गोत्र है उनका। <laughs>
अंकिता जाट जी राम राम जी।
और दिलखुश जी का तो हम दिल से सम्मान करते हैं, क्योंकि उन्होंने इस संस्कृति को उस स्टेज पे दिया है जहां हर आदमी की हिम्मत नहीं होती है वहां देने की, वहां उन्होंने ये कार्य किया। मैं उनको दिल से आभार व्यक्त करता हूं उनका।
कानाराम ब्याडवाल जी राम राम जी। नरेश मीणा जी अच्छा लग रहा है हमें भी आप लोगों के सामने आके, आप लोगों को जो लाइव कमेंट्स देख के आपसे बातें करके बहुत अच्छा लग रहा है। सुमेर मीणा जी सर संस्कृति को अच्छी पहचान दिलाइए, धन्यवाद सर।
आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ें, आप साथ के साथ शेयर करते रहें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसमें जोड़ते रहें।
रमेश मीणा जी
आप जिस जोड़ी को हिट मानते हो तो उसका आपका साथ जो बातचीत का जो चल रहा है वो भी हिट होना चाहिए ना। तो ये और इसके साथ में दो चीज़ें छुपी हुई है, एक तो लाभ उन बच्चों को मिलेगा, दूसरा लोक संस्कृति का परिचय होगा, दूसरा हमारा भी सबसे परिचय हो जाएगा। तो आप जितना जल्दी हो उतना जल्दी सब लोगों को शेयर करते रहें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को लगातार जोड़ते रहें इसके अंदर, तो ये खुशी होगी।
सब जल्द।
और एक आपका जिस जोड़ी को आप अपना वो मानते हैं उस जोड़ी को सब तक पहुंचाने का आपका कार्य भी होगा। और M study के इस स्टूडियो से हम आपसे live हो रहे हैं और ये हमारा वादा भी हम पूरे कर रहे हैं, क्योंकि हम 1 नवंबर को live आए थे। उस live में हमने वादा किया था श्रेष्ठ कमेंट जिनका रहेगा उनसे मुलाकात करेंगे घर जाकर। तो हम
और आज उसी के फलस्वरूप आज हम इनके स्टूडियो में उपस्थित हैं।
हाँ आगे हम भी फिर live आएंगे, पर इस live को सफल बनाना इसलिए आवश्यक है कि ये परोपकार है, ये जो है ये live परोपकार है। और
सभी को राम राम जी। इतने सारे कमेंट आ रहे हैं अब <laughs>
हाँ बोले जाओ बोले जाओ। <laughs>
NK Meena ji, BK Pathak ji, Ramphool, हाँ मुकेश मीणा जी, रामफूल मीणा जी,
N के मीणा जी राम राम, नाम बोले जाओ सब, सबको राम राम।
कानाराम ब्याडवाल जी,
काना राम ब्याडवाल जी राम राम। काना राम जी थड़ी है कि ब्याडवाल अलग है?
हाँ जी ब्याडवाल जी थड़ी वाले लिख रहे हैं आज तो दोनों जना ही फ्री हो प्रभु जी।
<laughs> थड़ी वाले काना राम जी आज फ्री, ये वादे के लिए फ्री हुए, आपसे मिल रहे हैं, फ्री नहीं है, अपने लोगों से मिल रहे हैं, अपने लोगों से live बात कर रहे हैं और हमने जो वादा किया उसको पूरा कर रहे हैं और एक परोपकार कर रहे हैं।
फ्री थोड़ी आप लोगों से मिल रहे हैं ना आज। शिवराज मीणा जी राम राम जी, विनोद कुमार जी, अनीता चौधरी, अमित चौधरी जी,
<laughs> हाँ इसको आप अपने आप पेज अपने अपने जो पेज बने हुए हैं, फेसबुक पेज बने हुए हैं, उन सब पर शेयर करते रहो आप, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसमें जुड़े।
सत्यनारायण जी, हरवन मीणा जी कह रहे हैं हमको शामिल कर लो, आप शामिल हो, इसी में शामिल होना हमारा तो मकसद यही है कि आप सभी को संस्कृति में शामिल करें, आप सब इसमें इंटरेस्ट लो और जो M study है इसमें इससे जुड़ो, हमारा मकसद यही है।
हाँ, जो भी आपके पढ़ने वाले बच्चे हैं, आप मान लो अध्ययन कर चुके हो, आप कोई रोजगार करते हो, तो आपने सही, आप दूसरे लोगों को जोड़े, आप दूसरे लोगों को जोड़े जो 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 अभी अध्ययन कर रहे हैं, जो बच्चे अभी अध्ययन कर रहे हैं, उनको जोड़े इससे, उनको जानकारी दे इसकी M study की।
दीपक सूरजपुरा, मोतीलाल जी, राम प्रसाद जी, उदयचंद जी, पीसी धावना जी, Ram अवतार मीना, राकेश जी, आशाराम जी, मुकेश नारायण जी, सभी को राम राम जी। बिल्कुल बिल्कुल सभी को राम राम।
और सभी छात्रों से मैं कहना चाहूंगा जो अभी ऑनलाइन है और जो अध्ययन करते हैं वो लोग आत्मविश्वास रखें और परिश्रम करें। आत्मविश्वास और परिश्रम ही वो सफलता की कुंजी है जो आपको एक मुकाम तय करती है। और उस मुकाम को हासिल करने के लिए आप दिल से लगे, दिल से कार्य करें।
बिल्कुल सफलता जरूर मिलेगी।
सहयोग देने के लिए हमारे सीएल जाट साहब जैसे बहुत सारे लोग हैं और जो आपको सहयोग दे रहे हैं, आपको बिना पैसा खर्च करे घर बैठे आपको पढ़ा रहे हैं।
हाँ
इससे बड़ी बात क्या होगी। आप यूं नहीं कह सकते कि मेरे पास पढ़ने का और कोचिंग करने का पैसा नहीं है। पैसा देने की जरूरत नहीं है आपको, केवल रिचार्ज कराना मोबाइल को <laughs> और वो जियो आपको सस्ती रेट दे रहा है, तो आप उसको वीडियो देखने में खर्च कर रहे हो, थोड़ा इसमें भी खर्च करो, क्योंकि ये भविष्य बनाता है।
बिल्कुल, पढ़ाई सबसे पहले है, पहला मकसद।
पहला हम अगर हमारा चैनल देखते हो तो हम उन सबसे निवेदन करेंगे हमारा चैनल बाद में देखें, पहला आप M study से अध्ययन करें। अध्ययन से थक जाए तब देखना है हमारा। तो हम ये नहीं करेंगे हमारा देखो, हम नहीं, हमारा नहीं देखना, आपको पहले M study से पढ़ना है, पढ़ने के बाद थक जाए तब हमारा वीडियो देखना है। वो आपको लोक संस्कृति की प्रेरणा देगा, लोगों के साथ जुड़ने का मौका देगा, अपने लोगों के साथ रहने का मौका देगा। और पढ़े हम भी हैं, हमारे बच्चे भी पढ़ रहे हैं और अच्छी एजुकेशन ले रहे हैं, पर फिर भी हम लोग संस्कृति से जुड़े हुए हैं और उसके लिए कार्य कर रहे हैं। तो आप भी करना, पर पहला काम है भविष्य बनाना, क्योंकि बिना रोजगार के अगर आप ऐसा कार्य करते हैं तो गांव के आपके मिलने वाले ये लोग कहते हैं पढ़ता तो है नहीं और गीत गाता डोलता है? इसका मैंने एक गीत भी अभी वीडियो है जो पढ़ने वाले लोगों के लिए उनकी मैसेज करी है कि भाई आप गीत गाते डोलते हो, नौकरी कैसे लगेगी आपकी। <laughs> तो वो भी वही बात कह रही है, पढ़ना पहला काम है और गीत गाना बाद का बात। तो जो बच्चे अभी पढ़ाई करते हैं, जो अभी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, वो लोक गीत गाते हैं या इनसे जुड़े हुए हैं, तो वो इसको प्राथमिकता पर रखें पढ़ने को।
जो पढ़ने वाले हैं,
ये सेकेंडरी काम है आपका, जो आपकी रुचि का कार्य कर रहे हो वो सेकेंडरी का काम है। पहला काम आपको पढ़ना है और M study ऐसा आपको आधार दे रहा है, पढ़ने का दे रहा है, निःशुल्क दे रहा है। और मैं सीएल जाट साहब का तहे दिल से शुक्रिया अदा करूंगा।
आगे उन्होंने मुझे आप सबसे जुड़ने का मौका दिया। आप जल्दी जल्दी शेयर करते रहें, बहुत धीरे कर रहे हो आप। आप एक तरफ से तो सेलिब्रिटी मानते हो और सेलिब्रिटी को इतने तेजी से शेयर करना है, अगर सब लोगों तक पहुंचे ये, और सब लोगों तक पहुंचेंगे जब तो मानेंगे ना लोग भाई ये सेलिब्रिटी है। वैसे मैं तो नहीं मानता, मैं तो <laughs>
सत्यनारायण जी, भजन जी, रोहितास जी, राजू राम जी, राज चौधरी जी, सभी को राम राम साहब। महावीर जी, हाँ जी, मृत्यु भोज वाला वीडियो कम से कम 40 बार देख चुके हैं ये।
हाँ मृत्यु, ओहो हो, ऐसे ऐसे वीडियो को आप शेयर किया करो जो सामाजिक संदेश देते हैं, दहेज प्रथा के, मृत्यु भोज के, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, शिक्षा से संबंधित, पेड़ बचाओ, आगे आने वाले टाइम में संविधान से संबंधित, ऐसे बहुत सारे सॉन्ग और डांस आने वाले हैं जो आपको बहुत सारी चीज़ों के ज्ञान देंगे, बहुत सारी प्रेरणा भी देंगे।
आर्यन सिंह जी, धन्यवाद सर।
धन्यवाद जी, धन्यवाद।
अशोक जारेड़ा जी,
अशोक जारेड़ा जी नमस्कार।
लोकेश मिर्जापुर जी, पायलट DD Bhavpura,
लोकेश मिर्जापुर जी राम राम। <laughs> DD Bapra Ram Ram.
Ganesh Ghanshyam Meena ji,
Ghanshyam Meena ji Ram Ram.
धन्यवाद। राजू राम जी, कालू राम जी, रमेश मीणा जी, डीके
इसमें भी जो ज्यादा कमेंट करेगा, ज्यादा लोगों तक शेयर करेगा, वो बताएगा भाई मैं कितने लोगों को शेयर कर रहा हूँ।
रविंद्र,
<laughs> तो
सीताराम चौधरी जी नमस्कार सर। संस्कृति को ऊंचा उठाने का काम किया है आप लोगों ने।
thank you, thank you. आप लोगों का स्नेह समर्थन है, आप लोगों ही सहयोग कर रहे हो इस संस्कृति को बढ़ाने के लिए।
आदेश जी, कालू राम जी, बिरमा जी, सत्यनारायण जी, महावीर जी, गोदारा जी जी दो पंक्तियां। जननी जने तो एड़ा जने के दाता के सूर। धन्यवाद सर, धन्यवाद,
धन्यवाद, धन्यवाद। बहुत अच्छी पंक्तियां लिखी आपने।
धन्यवाद। हमारी जोड़ी को ऐसे ही आशीर्वाद मिलता रहे आप लोगों का, और हम आप लोगों के लिए काम करते रहे ऐसे ही।
जो विषय हम उठाते हैं, जो हम विषय उठाते हैं वो सभी समुदायों से संबंधित है।
मूलचंद मीणा जी
क्योंकि हम उस समुदाय में जन्म लिया है इसलिए वो स्टाइल वो करते हैं।
नमस्कार जी।
बाकी हमारे जो विषय वो तो सभी समुदायों को प्रभावित करते हैं और हम भी ये चाहते हैं कि सभी समुदायों का हमको प्रेम मिले, क्योंकि ये लोक संस्कृति का सम्मान सभी को करना चाहिए, तो इसी से राष्ट्र निर्माण भी होता है, हमारे बच्चों को प्रेरणा मिलती है, हमारे जो मानवीय तत्व जिनको कहते हैं, जिससे अच्छा इंसान बनता है, वो लोक संस्कृति से आता है।
मुकेश भामू जी नमस्कार, राम राम जी भामू।
मामू जी राम राम, राम राम जी।
राजू वेरवा जी,
राजू बेरवा जी राम राम।
लोकेश नरसीलाल मीणा जी,
लोकेश नरसीलाल जी राम राम।
मुकेश नारेड़ा जी,
मुकेश नारायणा जी राम राम।
जबरमल जी,
जावरमल जी शेयर भी कर रहे हो कि नहीं आप?
रामकेश जी, मनीष जी, सबको राम राम, दिल से राम राम। रामकेश डागोता जी,
राम राम डागोता जी।
अब ये M study किसी ने देखा है वो भी टिप्पणी करे।
राम अवतार जी,
अब जिसने M study से अध्ययन,
कौन जुड़े हुए हैं और नहीं जुड़े हुए तो आज ही जुड़ जाए आप लोग।
जो M study से अध्ययन किया है किसी ने वो भी जुड़े।
प्यारे लाल जी राम राम जी। हाँ जी, आप अपनी बात बताएं।
हाँ, जो M study से जुड़े हुए हैं वो भी टिप्पणी करके बताएं अब आपको कितना लाभ मिला है इससे और आप कहाँ कामयाबी आपने हासिल करी है, वो भी आप इसमें शेयर करते रहें ताकि सभी लोगों को पता लगे कि M study कितना सक्षम है आपको ज्ञान देने में, आपको नॉलेज देने में, आपको नौकरी के लिए सक्षम बनाने में।
पिंकेश धनेरा जी राम राम जी।
हाँ देख मित्रों, देखो मैं ज़्यादा कोई बड़ा स्पीच देने का बहुत ज़्यादा परफेक्ट आदमी नहीं हूँ। मैं तो लोक संस्कृति से लोक नृत्य करने वाला व्यक्ति हूँ, पर एक व्यवहारिक जो मेरे को जानकारियाँ हैं उसी हिसाब से आपसे दिल से बात कर रहा हूँ मैं।
दीपक सूरजपुरा जी राम राम जी। <laughs> आर्यन मीना जी नमस्कार जी, धन्यवाद जो आप लिख रहे हैं। <clears throat> Lokesh Lalsot जी, नुक्ता प्रथा वाला आपका वीडियो बहुत शानदार है।
हाँ, ऐसे नुक्ता प्रथा का ऐसे वीडियो को आप शेयर किया करें, शिक्षा से संबंधित भी है।
हाँ जी, शिक्षा से संबंधित भी है, दहेज प्रथा से संबंधित भी है
हाँ, एक औरत अपने पति को कह रही है कि IAS बन जा तू।
और एक कन्या भ्रूण हत्या से संबंधित है।
<laughs> एक चीज और कहूंगा मैं,
आप चैनल से जुड़ेंगे तो सारी चीजें आप देख पाओगे उसमें।
एक चीज और कहूंगा आपको, अगर आप जो नौकरियों में जा रहे हैं वो तो जा ही रहे हैं, इसके अलावा आप अन्य क्षेत्रों में भी अपनी प्रतिभा का परचम फहराएं। अन्य अगर आप में अध्ययन के प्रति ज्यादा रुचि नहीं है तो आप दूसरे क्षेत्रों में अपना कार्य करें जिससे आपकी प्रतिभा का दुनिया सम्मान करे।
आशा राम जी राम राम जी। कैलाश मीना जी,
कैलाश मीणा जी राम राम।
<laughs> बस आप लोग ऐसे ही समर्थन देते रहेंगे तो ऐसे ही मुस्कुराती रहेगी ये जोड़ी।
जल्दी जल्दी बोलो।
<laughs> आशा राम जी, विष्णु जी, मनीष जी, राम मीना जी, मोहन मेवाड़ जी, दिलेश शर्मा जी, HI Samota जी, सभी को राम राम जी।
कई
बहुत।
मित्र ये सोचते हैं कि आप खुश क्यों रहते हो, कैसे रहते हो खुश। मित्रों, खुश रहने का एक तरीका होता है कि हर चीज में खुशी ढूंढ सकते हैं। हर व्यक्ति को कहीं न कहीं की शिकायत रहती है, ये चीज नहीं वो चीज नहीं, ऐसे रहती है। मैं बहुत एक निर्धन परिवार से ही निकला हूँ, मुझे भी अभावों का सामना करना पड़ा है और संघर्ष करना पड़ा है, और अभी भी मैं संघर्ष ही कर रहा हूँ नौकरी करते हुए भी, पर फिर भी मैं खुश रह रहा हूँ।
रोशन बस्सी जी ने 50 लोगों को और 19 ग्रुप में शेयर किया है आपका, धन्यवाद जी।
वाह वाह वाह, क्या लोकेश जी हैं?
हाँ
हाँ लोकेश जी धन्यवाद। ऐसे लोकेश जी जैसे लोग होने चाहिए जो ऐसे परोपकार के काम को बहुत जल्दी जल्दी शेयर करते हैं। धन्यवाद आपको, M study की तरफ से धन्यवाद, हमारे deeprabhudancestudio channel की तरफ से भी आपको धन्यवाद।
हाँ जी।
CL Mahua जी राम राम साहब।
अरे महुआ हम फैलाओ पूरे, हमारे लोगों को ज्यादा आवश्यकता है, हमारे जो लोग ग्रामीण एरिया में रह रहे हैं उनको ज्यादा आवश्यकता है M study जैसे platform को।
BK Gunawat ji thank you sir. Ramphul Meena ji, Jilalpura ji, हाँ।
Ramphul Meena ji धन्यवाद, जल्दी जल्दी बोले जाओ।
चौथमल मीणा जी, महावीर गोदारा जी,
चौथमल जी, महावीर गोदारा जी राम राम,
घनश्याम जी, मूलाराम बेनीवाल जी,
घनश्याम जी राम राम, मोला राम जी बेनीवाल राम राम,
विनोद कुमार जी, हंसराज मीणा जी, आप लोग जुड़ रहे हो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
राम राम। आप शेयर भी करते रहो इनको,
हाँ जी, बनवारी लाल मीणा जी ने 13 ग्रुप में शेयर किया है।
हर पेज में हर ग्रुप में शेयर करते रहो,
CL Mahua जी जुड़े हुए हैं चैनल से पहले से ही। लक्ष्मी नारायण मीणा जी thank you sir.
ताकि हमारे यहाँ आने का एक बेनिफिट उन बच्चों को मिले।
Pyare Lal Meena ji नमस्कार जी। महावीर गोदारा जी धन्यवाद। सोनू जी,
हम CL Jat साहब के लिए नहीं कर रहे काम, हम उन बच्चों के लिए कर रहे हैं जो गरीब है, गांव के हैं, किसान के हैं, मजदूर के हैं, अभावों में जी रहे हैं।
और इनका मकसद और हमारा मकसद एक ही है, इसीलिए इनको।
हाँ, हम इनसे जुड़ने का हमारा कारण भी यही है कि इनका मकसद भी वही है और हमारा मकसद भी वही है। अर्थ कमाना न इनका उद्देश्य है न मेरा उद्देश्य है।
हाँ।
हमारा काम है कि हम समाज के पिछड़े लोगों को जितना सहयोग दे सके उतना हमारे लिए सौभाग्य होगा।
सोमकांत नीम रोट जी नमस्कार जी। के खोड़ा जी, रामफुल मीणा जी, जितेंद्र जी, लक्ष्मण चौधरी जी, राजेंद्र कुमार जी, कमलेश मीणा जी,
राम राम, राम राम सबको। जितेंद्र जी राम राम। आप इतना प्यार दे रहे हो, हम गदगद हो रहे हैं। आपके जो कमेंट जितने जल्दी जल्दी आ रहे हैं ना, हमको खुशी हो रही है।
उमेश बागोरिया जी,
अब यहाँ बैठे बैठे हमको 50 ग्राम खून बढ़ गया।
<laughs> राजा राम जी, NL Meena ji, Ramkesh RK Meena ji, Inder Singh ji, Om Prakash
Ramkesh जी, हाँ रामकेश जी जोड़ो, सब लोगों को जोड़ो। Indal Singh ji Ram Ram, Om Prakash ji Ram Ram,
M study जी का,
जी का धन्यवाद। राम राम जी सभी को राम राम। और तेजी से जो भी जितने भी ग्रुप है सभी ग्रुपों में जोड़ें, ताकि जो बच्चे ऐसे जीवन जी रहे हैं जिनको पता ही नहीं इन चीजों का।
वीर सिंह जी, भगवान शाह जी, RN सीरा जी, कमलेश जी, मोहनलाल जी यादव, कमलेश बाडवाल जी, विकास
बहुत सारे परिवार हमारे ऐसे हैं, बहुत सारे परिवार हमारे ऐसे हैं जो अपने बच्चों को एक शिक्षा नहीं दे पाते हैं, उनको कोचिंग नहीं करा पाते हैं, जयपुर नहीं रख सकते, उनके लिए बेहतर प्लेटफॉर्म है।
मेघाराम जी, गोविंद जी, राकेश जी, विजय अरण्या जी,
इसलिए आप लोग शेयर करें, ये भला का काम है, ये परोपकार का काम है। उन लोगों तक ये पहुंचाए, उन लोगों तक ये मैसेज पहुंचाए, ये live का जो है ना वो उन तक पहुंचाए और वो उनको जोड़े M study से।
राजू जी धन्यवाद। राजेश मीणा जी, चेतन मीणा जी, लक्ष्मण चौधरी जी, बनवारी लाल जी, मैं नाम बोल रही हूँ, राम राम आप करते हो।
हाँ, आप नाम बोले जाओ, मैं राम राम कर।
NL Meena ji, Kamlesh ji, Rohit ji, Shankar Dobal ji,
Ram Ram ji, Kamlesh ji Ram Ram, Rohit ji Ram Ram, Gopal ji Ram Ram, Shankar Lal ji Ram Ram, श्याम मीणा जी राम राम।
Shankar Lal ji, Ghanshyam Meena ji, 50 ग्रुपों में शेयर किया इन्होंने अभी।
किसने?
घनश्याम जी ने।
घनश्याम जी धन्यवाद, ये सबसे बड़ा परोपकार का काम किया आपने, आपको तहे दिल धन्यवाद।
रामकेश डागोता जी,
ऐसे इनकी तरह, घनश्याम जी की तरह सभी लोग करें, लोकेश जी और घनश्याम जी की तरह सभी लोग करें।
राजेश जी, धर्मी जी,
धर्मी जी राम राम, रमेश जी राम राम।
रमेशी जी, मोहनलाल जी, बलराम मीना जी, सोनू जी, माया जी।
इसमें महिलाएं और लड़कियां कम जुड़ रही है, क्या वो अध्ययन नहीं करती या वो M study से अध्ययन नहीं लेना चाहती?
<laughs> माया मीणा जी का बहुत बहुत धन्यवाद।
ओ माया मीणा जी का धन्यवाद। माया मीणा जी आप इसको सब जगह फैलाएं, शेयर करें।
पिंटू जी, राकेश जी, भागचंद जी, लोकेश जी, राम प्रसाद जी, महेश मीना जी, गिरिराज मीना जी, NL Meena ji,
बागचंद जी शेयर करें। ये भी बताते जाओ आप, अगर हमारा सबसे अच्छा सॉन्ग कौन सा लगता है, जो सबसे अच्छा डांस हमारा कौन से सॉन्ग में है, और सबसे अच्छी ड्रेस हमारी कौन सी लगती है, <laughs> ये सर्वे भी चलेगा।
उमेश बागोरिया जी, राम राम जी, सुरजन मनपुरिया, RK Mean, RN Singh ji, बहुत कुछ लिखा पढ़ नहीं पा रहे, धन्यवाद RK। <laughs> Sachin ji, Bharatraj जी, जगदीश जी, दुधली, हनुमान जी, हरकेश, शिवराम, गिरिराज जी, नवल जी, BK Gunawat जी, लोकेश जी, सिंगर सुनील मीना जी, राजेश मीना जी, आशाराम जी, विनोद दुमाले,
<laughs> हनुमान जी धन्यवाद, हरकेश जी धन्यवाद, राम राम। गिरिराज जी राम राम, नवल जी राम राम, VP के गुनाव जी राम राम, लोकेश जी राम राम, सिंगर सुनील मीणा जी राम राम, राजेश जी, आसाराम जी राम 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 राम, विनोद दुमाले जी राम राम,
सोनपाल मीना जी, राम अवतार जी, RK Meena ji,
सोनपाल मीणा जी राम राम। आप शेयर करते जाएं, जोड़ते जाएं लोगों को साथ के साथ, क्यों ये जो है ना, ये सबसे परोपकार का काम है।
Jahangir Alam ji, thank you sir, Govardhan ji,
Jahangir Alam ji आपके समुदाय में जोड़ें, क्योंकि सबसे अभाव और गरीबी में जी रहे हैं ये लोग, इसलिए उनको सबसे ज्यादा जोड़ें।
Roop Meena ji, HI Samota जी, नमस्कार सर, कालू राम जी, राम अवतार जी, धनराज जी, BK Jat जी,
नमस्कार जी। कालू राम जी राम राम, Dhanraj जी राम राम, राम राम जाट साहब राम राम,
आशाराम जी, महबूब खान जी, राम राम जी, राम राम लिखा है उन्होंने।
महबूब खान जी राम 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 जी, राम राम जी,
<laughs> हरिमोहन जी, सत्येंद्र नारायण जी, बद्री चौधरी जी, विक्रम मीना जी, उमेश बागोरिया जी,
हरिमोहन जी राम राम, राम राम जी, बद्री चौधरी जी राम राम, विक्रम मीणा जी, हाँ इसको बागोरिया जी शेयर करते रहें सर, शेयर करते रहें, सब अपने ग्रुपों में शेयर करते रहें, जो भी पेज बना रखे हैं उनमें
गंगाराम जी विश्नोई, गंगाराम जी विश्नोई, आपसे भी विशेष निवेदन है, आप इसको शेयर करें ताकि सभी बच्चों को इसका फायदा मिल सके।
शेयर करें। और ये जो ऑनलाइन स्टडी का जो मामला है ये इतना अच्छा है, और जो उन लोगों को फायदा देंगे अपन।
BK Gunawat जी, Ram Kishan Ambedkar ji, RK Meena ji, Motilal ji, Dinesh ji, Madan ji, Ashok Meena ji, Rajesh Kumar ji,
Ram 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 Ram, Dinesh ji Ram Ram, Madan ji Ram Ram, Ashok ji Ram Ram, Rajesh ji Ram Ram,
माया मीना जी कह रही है फुल ऑन।
<laughs> माया मीणा जी आप लेडीज ग्रुप को जोड़े।
<laughs> राजेंद्र प्रसाद जी, बनवारी लाल जी, CL जी, Rakesh Kumar ji Ram Ram ji, Shankar Dobal ji,
CL जी राम राम, Ram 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 Ram. Shankar Dobal Ram Ram ji.
Somraj Meena ji,
Somram ji Ram Ram,
Vijay Araniya, Harkesh Meena, Babulal ji,
Ram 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 Ram
CL Meena ji Ram Ram, Mahuva, Kailash Prasad, Ashwika Chaudhary ji good morning,
<laughs> Ram Ram. Mahuva CL Meena ji Mahuva. Ashwika Chaudhary ji आप महिलाओं को जोड़े, जो भी छात्राएं हैं उनको जोड़ें।
Vinod Dumala, Sunil Ram,
मैं महिला शक्ति का बहुत सम्मान करता हूं।
Bhojraj Meena ji, वो दिख ही रहा है।
<laughs> आपको दिख भी रहा हो बगल में जो बैठे जो कितने खुश है, ये सम्मान का ही तो प्रतीक है। <laughs>
<laughs> राधे श्याम जी, बिट्टू गुजर जी, <clears throat>
Bittu गुजर जी,
हरकेश जी, आत्माराम जी, प्यारेलाल जी, PL Meena ji, Ranjeet ji,
आत्माराम जी, प्यारेलाल जी राम राम, Ranjeet जी राम राम। अब आप बताते जाना भाई हमको और जुड़े रहना है या <laughs> काफी हो गया, बोर मत हो जाना।
Rajesh Kumar ji. <laughs> काफी हो गया। फारूक भुट्टा जन, हाँ, बाबूलाल गुजर जी, RK Meena,
<laughs> हाँ राम, नमस्कार जी, नमस्कार जी। बाबूलाल गुजर जी, ये पूरे गुजर समुदाय में फैलाए, काफी गरीबी में जी रहे हैं, उनको इसका लाभ मिलना चाहिए।
Rajesh Phagna, Rajesh Phagna ji, Ram Prasad ji, Ravindra Meena ji, Hanuman Singh ji,
Phagna जी राम राम, Ravindra Meena ji Ram Ram. ये शेयर भी करते जाओ अपने अपने ग्रुप पर, अपने अपने पेजों में आप इसको शेयर करते जाए।
Guman ji, Kailash ji,
हमारी मुस्कान से आपको सकारात्मक ऊर्जा मिले
Hariram ji, Banwari ji, Lokesh ji, Moolchand Pagdi साहब राम राम, Sukhram ji Ram Ram, PL Meena ji good morning, Moolchand ji Ram Ram ji, Kamod ji Ram Ram, Suresh Amteda ji, Sattu Gujar ji Ram Ram, Santosh ji, Suresh Chand ji, PL Meena ji, Kaluram ji, Dayaram ji, Ranjeet ji, Dharmi Meena ji, 13 group में शेयर किया इन्होंने।
और M study से आपको अध्ययन की सामग्री मिले। Ram Ram, Ram Ram Moolchand ji Ram Ram, Ram Ram. Sattu Gujar ji Ram Ram. आप साथ के साथ जोड़ते रहें, जो साथ के साथ जोड़ते रहें, लोगों को जोड़ते रहें। हमारा आज का जो मकसद है वो परोपकार का मकसद है। धन्यवाद धर्मी जी, तेरे ग्रुप में आपने शेयर किया, उसके लिए आपको तहे दिल से धन्यवाद।
भरतराम जाट,
आप उन गरीब बच्चों की सहायता कर रहे हो जो अभावों में जी रहे हैं, जो कोचिंग नहीं ले सकते, जयपुर नहीं रह सकते, उन लोगों के लिए आप ऑनलाइन ये M study का प्लेटफॉर्म शेयर कर रहे हो।
विकास मीना जी, राजेश फागना जी। आप इसमें कुछ जो आपकी पूछने का संबंधित कोई प्रश्न हो तो पूछ सकते हैं।
आप हमसे प्रश्न पूछ सकते हैं, आप जो भी प्रश्न है आप,
हाँ जी, पढ़ाई से संबंधित इसमें है, जो भी आप इस ग्रुप में जुड़े हो तो आप लिख भी सकते हैं, हम नहीं पढ़ेंगे तो CL Jat साहब देंगे उनके जवाब।
हाँ आप हाँ पढ़ नहीं पाएंगे, उनका सबका जवाब देंगे सीएल जाट साहब, पर आप लिखते रहो।
<laughs>
हाँ ये हाँ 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 कमेंट देते रहेंगे, वो भी जवाब देते रहेंगे आपको।
कमेंट में देंगे, सारे कमेंट में ही देंगे। राजेंद्र जी, सुरेंद्र जी, CL जी, कालूराम जी, हंसराज जी, विशाल ब्रजेश जी, लालचंद जी चौधरी, राधेश्याम मीना जी,
लास्ट में आपको हम झलक भी देंगे, लास्ट में आप जुड़े रहें और जोड़ते रहें, लास्ट में हम वो झलक देंगे जिसके लिए आप लालायित हो।
योगेश जी।
मनोज जी, बीके गुणावत जी, स्वरूप जी, राजवीर मीना जी जी आपको हमसे सीखने को मिला, इसके लिए धन्यवाद।
धन्यवाद आप लोग।
कांजीलाल जी, विमल जी, रिंकू जी, भरतलाल जी, विशाल जी,
विमल जी, रिंकू जी राम राम, राम भरतलाल जी राम राम, विशाल जी राम राम। जोड़ते रहो विशाल जी, सभी लोगों को जोड़ते रहे।
कावरा जी, हनुमान मीना जी, सोनू जी, रामलाल जाट जी राम राम जी, गुमान जी,
कावरा जी, ये हनुमान मीणा जी राम राम, सोनू जी राम राम, राम राम रामलाल जी, गुमान जी राम राम।
फूल सिंह जी, लोकेश जी, लालाराम जी, नारेड़ा जी,
हाँ, जो भी लोग पुलिस की सेवा में आना चाहता है, पुलिस की नौकरी में आना चाहता है, वो सलाह ले सकते हैं।
डीके मीना,
और पुलिस की स्पेशल स्टडी करा रहे हैं, M study online. अभी वैकेंसी आने वाली है, 5000 की वैकेंसी आने वाली है और उस वैकेंसी के लिए आपको तैयार करेंगे M study. आपको जयपुर आके कमरा लेके कोचिंग करने की ज्यादा जरूरत नहीं है, आप घर बैठे ही अध्ययन करें और बाकी हम सहयोग करेंगे आपका।
हाँ, रतन मेघवंशी जी राम राम जी,
राम राम जी।
इंजीनियर श्याम धनावत जी राम राम जी, दिख गया आपका कमेंट।
<laughs> राम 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 इंजीनियर साहब।
अशोक सिंह जी, अवधेश खोड़ा जी,
आप इसको शेयर करते रहें पेज पे, फेसबुक पेज पे, और जो भी
राजवीर जी, पवन मीना जी। हाँ राजवीर जी आप देख ही रहे हो महिलाओं के प्रति सम्मान तो इनका।
आपका जो भी व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है उसमें, और कोई फेसबुक पेज बना हुआ है उसमें, सब जगह शेयर करते रहो। ये शेयर इसलिए कह रहा हूं मैं, शेयर करने के लिए इसका सबसे बेनिफिट सब लोगों को मिले जो गांवों में रहते हैं, देहात में रहते हैं।
राजेश जी, उदय सिंह जी, रिंकू जी,
मोबाइल तो आजकल सब जगह पहुंच गया है।
नरेश मीणा जी ने 54 ग्रुप में किया अब तक से,
नरेश जी धन्यवाद, तहे दिल धन्यवाद हमारी तरफ से और M study की तरफ से आपको आप बहुत बहुत हार्दिक आभार।
सो तो लिया ये। रतनलाल जी,
आपने 54 ग्रुप में जोड़ा, ये बहुत बड़ी परोपकार का काम है आपका।
उमेश सिंह राजपुरोहित जी, ओम प्रकाश जी,
ऐसे ही इन्हीं से प्रेरणा ले सब लोग और ऐसे लोगों से जोड़ते रहें ताकि इस स्टडी का सबको फायदा मिले।
हाँ
और मैं आज विशेष समय निकाल कर इस कार्य के लिए आया हूं, ताकि
तेज राम जी धन्यवाद। <laughs>
ये टाइम मैं घर बैठे भी गुजार सकता था, क्योंकि अधिकांश नौकरी वाले वही काम करते हैं, छुट्टी के दिन घर में आराम करते हैं।
हितेश जी नमस्कार। प्रखर जी,
और मैं इस काम के लिए स्पेशली इसलिए आया हूं कि ये परोपकार का काम है, स्टडी, ये M study से जुड़ने का, ताकि गरीब लोगों को इसका फायदा मिले।
राजेंद्र जी, बिल्कुल हमारा मकसद यही है कि सारे सॉन्ग हमारे समाज को मार्गदर्शन देने वाले हों।
हाँ, हम कोशिश यही कर रहे हैं, अगर एक हमारी जो लोक संस्कृति है उसको सम्मान मिले और हम उसका एक अच्छा चेहरा लोगों के सामने लाएं, लोग उसको देखते ही सम्मान करने लग जाए हमारी लोक संस्कृति का।
राधे श्याम जी, शंकर जी, बनवारी जी, मुकेश जी, रामकिशोर गुजर जी,
साथ ही हम इसको रचनात्मक बनाने का कार्य कर रहे हैं ताकि लोगों को प्रेरणा भी मिले।
गोकुल जी, सुखवीर जाट जी राम राम,
हमारे लोकगीत आपका मनोरंजन के साथ में प्रेरणा का भी स्रोत बने, ये कार्य हम कर रहे हैं।
मान सिंह जी,
हमारा मकसद भी यही है।
धनराज सिंह जी, देवराज जी,
और हम उन लोगों को सम्मान दिलाना चाहते हैं जो ग्रामीण है, देहात है, अनपढ़ है, पर लोक संस्कृति के लिए काम करते हैं। उन लोगों को हम उन प्लेटफॉर्म पर सम्मान दिलाने का कार्य करेंगे आगे भविष्य में।
गुमान डूडी जी, देखते हैं कभी,
अभी काफी लोगों से हम जुड़ रहे हैं जो इन कार्यों को करेंगे।
स्वरूप जी,
उनसे जुड़कर आप लोगों को उस जगह तक पहुंचाने का हम प्रयास करेंगे जहां के लिए आप परिश्रम कर रहे हैं।
एस के मीना जी,
आप केवल गांव, अपने गांव और अपने क्षेत्र तक सीमित नहीं रहे, आप अच्छा गाएं और अच्छे वैरायटी दे उसके अंदर। जो अभी अधिकांश लोग जो गीत गा रहे हैं उनको भी ये कहूंगा कि वो अच्छे गीत गाएं।
धन्यवाद लक्ष्मी नारायण जी,
हाँ, वीडियो को लाइक भी करें।
मनराज गुजर जी। बहुत खुशी हो रही कि अभी 609 से ज्यादा लोग जुड़े हुए हैं।
हाँ, अभी 600 से ज्यादा लोग जुड़े हुए हैं अभी ऑनलाइन है सब लोग। और हम ये चाहते हैं कि इसको 1000 करो आप। <laughs> अभी कितना जल्दी करते हो, एक 80 के अंदर 50 जुड़ने चाहिए।
एस के मीना जी, पुलिस की हाइट आपको उसमें सारे जो सिलेबस है उसमें होगा, ये सब कुछ आप उसमें देख सकते हैं।
<laughs> बिल्कुल आपको वो जो सिलेबस का पूरा वो आपको उपलब्ध कराएंगे हम, ऑनलाइन ही आपको वो पूरा बताएंगे। हम निवेदन करेंगे सीएल जाट साहब से, आगे ये आपको पूरा उसका मापदंड जो होता है योग्यता का, हाँ, आज M study channel पर देखें आप, उसमें पूरा आपका वो उसका जो भी योग्यता है वो दर्शा रखी है, उसको आप पढ़ें उसमें।
अबिका जी धन्यवाद, आपने अप्रिशिएट किया। विशाल चांदेला जी जोधपुर से गुजर हैं, वो आपको बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं, पसंद करते हैं आप लोगों को।
धन्यवाद, धन्यवाद साहब, धन्यवाद गुजर साहब, धन्यवाद। हाँ, आपको सिलेबस भी M study पे आपको पुलिस विभाग, पुलिस की जो नौकरी है, जो अभी वैकेंसी आएगी उसका सिलेबस दे रखा है, उसमें क्या मापदंड होंगे, क्या योग्यताएं होगी, वो सारा उसमें उपलब्ध है। आप उसको M study को खोलें और उस पर जाके वो देखें आप।
प्रहलाद जी, राकेश जी,
प्रहलाद जी, राकेश जी राम राम,
एस के जी,
एस के जी राम राम,
राधेश्याम मीना जी,
राम राम।
रतनलाल जी सैनी,
हाँ, रतनलाल जी सैनी साहब राम राम, गंगाधर जी राम राम।
गंगाधर जी, विकास मीना जी, बाबूलाल जी,
कुछ ज्यादा मैसेज बड़ा हो तो पढ़ लेना।
लेखराज धनावत जी, प्रहलाद मीना जी,
हाँ, राम राम जी। प्रहलाद मीणा जी राम राम।
सबको अच्छे लग रहे हैं बस। Very good, very good, Ram Ram ji.
हाँ, और हम बार बार निवेदन ये कर रहे हैं आपसे, अगर आप इसको जितना ज्यादा शेयर करोगे उतने अधिक लोगों को आप लाभ दे पाएंगे।
हाँ
और इसके बाद जब ऑनलाइन ये जो live खत्म हो जाए उसके बाद इस वीडियो को भी आप जब सब जगह शेयर करते रहें ताकि लोगों को ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट इसका मिले।
राजेंद्र जी धन्यवाद जी, कन्या भ्रूण हत्या वाले सॉन्ग के लिए आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद।
हमारा जो कन्या भ्रूण हत्या का जो गीत है उसके गायक तो है रामफूल मीणा, जो रेलवे के अंदर नौकरी करते हैं, और हमने उसमें लोक नृत्य किया है और ये जो सॉन्ग है वो 30 लाख लोगों तक पहुंच चुका है।
हेतराम जी, केसी सिंह जी, सिंहपुरा पचोरा, राम राम जी।
30 लाख लोगों को हम ये चीज बता चुके हैं कि कन्या भ्रूण हत्या करना बड़ा पाप है और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के लिए काम करें, दहेज प्रथा से दूर रहें।
मूलचंद जी प्रणाम जी। अंशुमान जी, देवेंद्र जी, हंसराज जी। जी आप बाकी और जो भी देखना चाहते हैं हमारे बारे में जो भी, वो Deep Prabhu dance channel dance studio है, उस पर देख सकते हैं। उसी के साथ एक दीप प्रभु दंगल और है एक चैनल, उस पर भी आप जा सकते हैं।
हाँ, और अभी ऑनलाइन वहां भी आएंगे हम,
हाँ, अभी 1 नवंबर को आए थे और अब जल्दी वहाँ उसमें आने की करेंगे आपको,
उसका पहले से आपको वो कार्यक्रम दे देंगे। पहले वो थोड़ा कम टाइम दिया था हमने,
हाँ सूचना दे देंगे आप लोगों को, तो उसमें भी आप ज़्यादा से ज़्यादा जुड़े और अपने जो भी प्रश्न हैं वो पूछ सकते हैं उसमें, आपको क्या चीज़ अच्छी लगती है हमारी।
सूचना पहले ही दे देंगे। हाँ, ये चीजें आप बताएं अगर हमारी क्या चीज अच्छी लगती है ताकि हम उस चीज को ज्यादा उभारें और हम वो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं।
जी। सुमेर विश्नोई जी धन्यवाद। राजू राम जी, राजेश मीना जी, रामवीर जी,
कई लोग हमको ये भी कहते हैं कि आप नौकरी करते हो और ये क्या गंवारों का काम करते हो, इस पे आपकी क्या टिप्पणी होगी?
<laughs> पप्पू जी, लक्ष्मी जी, जी धन्यवाद। आपकी विशेष काम आए हमारे लिए और हम ऐसे ही आप लोगों के सामने हमारा चेहरा खुशी से भरा हुआ सामने आता रहे आप लोगों के।
एसपी साहब है रामेश्वर सिंह जी, वो भी लोक संस्कृति से प्रेम करते हैं। आपने उनका लोक नृत्य नहीं देखा? एक श्रृंगार वो एक आरएससी के कार्यक्रम में किया था उन्होंने, बहुत शानदार किया था और इस लेवल पर जाकर भी वो लोक संस्कृति से प्रेम करते हैं।
सुभाष जी,
जो आईपीएस बनने के बाद भी वो स्टेज पे नाचे हैं, तो ये लोक संस्कृति से प्रेम है। जॉब हमारा है, हम जॉब को ईमानदारी से करते हैं, जो भी हमको कार्य दिया जाता है उसको बड़ी ईमानदारी से कर रहे हैं हम। पर ये जो रुचि का काम है हमारा, साथ ही हमारा दायित्व है लोक संस्कृति को बढ़ावा देना, इसलिए उसके लिए भी काम कर रहे हैं हम।
लक्ष्मी जी
और हमसे कई लोग प्रेरणा भी ले रहे हैं और जो नौकरी में रहते हुए जो शर्म महसूस करते थे,
धन्यवाद जी। अंशुमान जी सर सबको जानते हैं, यादराम जी को भी जानते हैं, सबको जानते हैं। वो पूछ रहे हैं आप जानते हो क्या सर उनको?
राम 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 राम, सबको जानते हैं।
एसके मीना जी,
एसके मीना जी राम राम।
हाँ जी बोले एसके मीना जी, आपकी बात सुन रहे हैं।
एसके मीना जी हाँ, बोले बोले, बताएं आप क्या पूछना चाहते हैं।
ओम हातोज जी, भगवान सिंह जी, सूर्यवंशी,
ओमा तो जी राम राम, भगवान सिंह जी राम राम, राम राम सूर्यवंशी जी।
शंकर जी, अश्विका जी, भगवान सिंह जी, सुआलाल जी, लाला राम जी, मुकेश कुमार जी, धन्यवाद जी, राम राम सबको।
लोगों को जोड़ते रहें,
लक्ष्मी नारायण जी,
आप शेयर करना ना भूले, शेयर करना न भूले।
फुर्ती लाल जी बनोटा, राम राम जी। जी नजर नहीं लगेगी जोड़ी को।
<laughs> ये आप लोगों का स्नेह है, आप लोगों के स्नेह का कवच है हमारे, <laughs> आप लोगों के स्नेह का कवच है, नजर नहीं लगेगी, हम ऐसे ही खुशी देते रहेंगे आपको।
<laughs> रवि कुमार जी, भगवान सिंह जी, अंशुमान जी, रतन लाल सैनी जी,
राम राम रतनलाल जी राम राम।
जी हमारे सॉन्ग लाइक करते हो।
जो भी बच्चे M study से जुड़ रहे हैं वो पढ़ाई पे पूरा ध्यान रखें, टाइम से इनके जो भी लेक्चर आते हैं उनको टाइम से सुने।
राजेश ठाकरा जी बहुत कुछ लिखा है, धन्यवाद। मुकेश जी, जय सिंह जी, ओम मातो जी, आर के जी, बाबूलाल जी, नरसीलाल जी,
राम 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 बाबूलाल जी राम राम जी। आपके अनुभव बताते जाएं हमसे, live बात करके आपको कैसा लग रहा है, हमको live देख के आपको कैसा लग रहा है वो भी हमको बताते जाए, ताकि हमको भी पता लगता रहे अगर हम जो भी कर रहे हैं वो अच्छा कर रहे हैं।
भगवान सिंह जी, किरोड़ी लाल जी, जय सिंह जी, रवि कुमार जी, लोकेश कुमार जी,
दूसरा, हम जॉब में होते हुए सर लोक संस्कृति के लिए काम कर रहे हैं, ऐसे परोपकार के काम कर रहे हैं, तो वो कैसे लगते हैं आपको?
सुआलाल जी, आर के मीना जी, घनश्याम नांगल जी, नांगल,
क्या हम लोगों को इस को करना आगे बढ़ाना चाहिए और ज्यादा?
thank you. Jai Singh, मदन मीना जी टोक से, राम राम जी।
राम राम मदन जी राम राम,
Kailash Chand ji, thank you. Lakhpat ji ने राम राम कम से कम 50 बार लिखा है, राम राम।
लखपत जी राम राम। लखपत जी पूरा विवरण दे देंगे आप, पूरा विवरण लिखो आपका।
<laughs> राजेश कुमार, राकेश कुमार, ओम प्रकाश जी,
जो शेयर करते वो भी बता जाए कितने लोगों को शेयर कर रहे हो आप, कितने ग्रुपों में शेयर कर रहे हो।
महेश जी, मदन मीना जी, प्रेम प्रकाश जी, दीनदयाल जी,
ये आज बार बार मैं इस बात के लिए इसलिए कह रहा हूं, ये आपको वो लाभ दिलाना है जो बच्चों को नहीं मिल रहा है।
कमलेश।
M study वो एक प्लेटफॉर्म है जो सबको उपलब्ध करा रहे हैं हम।
ये एक पुण्य का काम है जो आप लोग भी इसको शेयर करके बच्चों तक पहुंचा सकते हो।
जो गरीब बच्चे हैं गांव में रहते हैं, वो वहां बैठे बैठे ही इस अध्ययन को कर लेंगे, पढ़ लेंगे। आपको जयपुर आके कोचिंग लेने की जरूरत नहीं होती, वहीं से या विशेषज्ञ बुलाए जाते हैं जो यहाँ विभिन्न कोचिंगों में जो विशेषज्ञ के रूप में व्याख्याता है, उन लोगों को M study पे यहाँ बुलाया जाता है।
हाँ,
आज हम वहाँ M study के जो सेंटर है वहीं है।
Rajesh चौरसिया जी धन्यवाद।
आज इनकी सारी उनका अवलोकन किया है हमने, इनका पढ़ाने का तरीका, इनका यहाँ क्या क्या सुविधाएं उपलब्ध है और क्या क्या ये करते हैं, वो सारी चीजें हमने देखी है।
सत्यनारायण जी, लक्ष्मी नारायण जी, लोकेश जी, रतनलाल सैनी, धन्यवाद सर।
हम देख के बहुत प्रफुल्लित हुए हैं। अगर ये ऐसा परोपकार का काम कर रहे हैं सीएल जाट साहब M study के माध्यम से।
प्रकाश कुमार जी,
ये भी ग्रामीण प्रवेश के ही है, बस्ती में चैनपुरा गांव है, वहाँ के सीएल जाट साहब है जिन्होंने M study यहाँ चला रखा है।
धनराज जी पता नहीं क्या एक गीत लिखा है, बहुत अच्छा सा लिखा है।
इन्होंने काफी जगह इन्होंने अच्छी कोचिंग दी है, कई कोचिंगों में इन्होंने काम किया है, पर इनका मन संतुष्ट नहीं हुआ और इन्होंने सोचा कि मुझे कुछ परोपकार का काम करना चाहिए उन समुदायों के लिए, उन व्यक्तियों के लिए जो दलित है, गरीब है, पिछड़े हैं और जो अभावों में जीते हैं, उन लोगों को जहां शिक्षा तो उन्होंने सरकारी स्कूलों में ले ली पर कोचिंग अच्छी नहीं मिल पा रही उनको, क्योंकि वो जयपुर आके नहीं रह सकते, उन लोगों को ये घर बैठे ही अच्छा सामग्री के साथ, अच्छी नॉलेज के साथ उनको पढ़ा रहे हैं और वो अपना जॉब लेने में सक्षम होंगे।
आयुष किंग जी, शेर सिंह सैनी जी,
राम राम जी,
समर्थी लाल जी, प्रेम प्रकाश जी, राम नरेश जी जाट, सुरेश चंद्र जी, विनोद जी,
राम राम। विनोद जी राम राम।
रमेश जी,
हाँ देखो, आप जितनी संख्या बढ़ाते रहोगे उतने ज्यादा जुड़े रहेंगे हम।
सत्यनारायण जी,
अब अगर संख्या कम कर दी तो फिर हम <laughs> शेयर करते रहो, शेयर।
सत्यनारायण जी, धन्यवाद सत्यनारायण जी।
आज पता लगेगा आप लोग कितना स्नेह करते हो हमको।
आशुतोष जी
<laughs> M study पे जितने लोग आए हैं, जितने भी लोग आए हैं अब तक, उन लोगों के अंदर ये एक मैसेज जाना चाहिए।
धन्यवाद। हिम्मत सिंह बना, जय माता जी। जय सिंह मीना जी, हरदीप गोठवाल जी, इंदर राज मीना जी,
राम राम, राम राम इंद्रराज जी, राम राम।
मिलेंगे कभी।
बिल्कुल मिलेंगे, जब इस कार्य से जुड़े हुए हैं तो कहीं ना कहीं मिलना तो होगा ही।
पायलट जी, जी, छोटे लाल जी, दीप प्रभु जी, लोकेश जी, Babulal ji, Ayush king studio good morning,
<laughs> राम राम जी छोटे लाल, Ram Ram. Ayush king studio आपके व्हाट्सएप ग्रुप में, पेज में सब जगह शेयर करें।
Hanuman, Ratanlal Saini ji,
Ratanlal जी,
हाँ जी, live आने पे आपको अच्छा लग रहा है इसलिए, और हमें बहुत ज़्यादा खुशी होती है जब आप लोग इतने जुड़ते हो और इतने लोगों से हम बात कर पाते हैं।
हाँ, और M study में आके तो हम बहुत ज्यादा खुश है, क्योंकि हम उन गरीब बच्चों का सहयोग कर रहे हैं, डायरेक्ट इनडायरेक्ट, जो अध्ययन के लिए जयपुर नहीं रह सकते, कोचिंग के लिए पैसा खर्च नहीं कर सकते, उन लोगों को M study के थ्रू लाभ दिलाने के मकसद से हम यहाँ आए हैं।
जय सिंह जी, राजकुमार जी, लोकेश जी, कृष्ण जी, राम राम जी, महेंद्र जी, केसी सिंहपुरा,
और सीएल जाट साहब हमारा सहयोग कर रहे हैं, हम उनका सहयोग कर रहे हैं।
मारुति लाल जी, सत्यनारायण जी सोलंकी, श्रीपाल जी,
आप सवाल भी पूछते रहे, सवाल भी पूछते रहे
हिम्मत जी, राकेश कुमार जी, अनिल जी, महेंद्र जी, चेतराम जी,
और हमारे सॉन्ग के बारे में बताते रहे, कौन सा सॉन्ग अच्छा लगता है, कौन सा डांस अच्छा लगता है, कौन सा ड्रेस अच्छी लगती है, हमारा कौन सा हाव भाव सबसे ज्यादा प्रभावित कर रहा है।
राम राम जी, राजेश जी, पिंटू जी, जय सिंह जी, सत्यनारायण जी, देवेंद्र जी, ले लाखा राम जी, RM जी, जय सिंह जी, कमलेश कुमार जी, अवधेश खोड़ा जी,
दो उदाहरण आपको देना चाहूंगा जो लकवा से ग्रसित थे, दो जो बुजुर्ग महिलाएं हैं, एक तो बैंक मैनेजर है जो जगतपुरा में रहते हैं, उनकी मिसेज, और एक हमारे सांभरिया ग्राम के सीताराम जी गुसाई है, उनकी शायद धर्मपत्नी है वो।
सत्यनारायण जी, कमलेश जी, GD Meena ji. धन्यवाद GD जी,
तो ये लकवाग्रस्त थे, इन्होंने इनके परिवार वालों ने हमको बताया।
धन्यवाद। जय सिंह।
अब वो जब से आपके वीडियो देखने लगे उनमें एक अलग ही संचार हो गया, शरीर में हरकत है और वो बहुत खुश रहते हैं। और वो ये कहते हैं कि हमको हर दिन ये दिखाते जाओ, हमको दवा की ज्यादा जरूरत नहीं।
<laughs> कई
<laughs> एक मिंटू चौधरी जी है, जिनके हस्बैंड की डेथ हो गई थी, वो प्रॉपर्टी का काम करते थे, तो वो भी काफी मायूस रहते थे, वो परिवार काफी मायूस हो गया था और वो पुनः खुशी के साथ रह रहे हैं और उनका मैसेज आता रहता है।
मेघराज जी, मेषराज जी है। हाँ, हमें अच्छा लगता है जब वो कह रही थी कि मैं एक दिन में 5 बार पंप खींचती हूँ और आज मुझे 10 दिन हो गए एक भी नहीं खींचा, जब से आप लोगों का वीडियो देखना शुरू किया है।
अगर
वो क्या है, आए दिन हमसे बात करती रहती है, एक दिन छोड़ के या एक दिन, तो उनको बहुत खुशी, वो कहती है मुझे इतनी खुशी मिलती है आप लोगों की आवाज़ सुनने से ही कि मेरी सारी बीमारियां दूर हो गई।
हाँ, वो गम से बाहर निकलने का एक जरिया मान रखा है, हमको दवा भी मानते हैं, लोक संस्कृति का साधन भी मानते हैं लोग।
<laughs> मनोज जी, RM जी, कमलेश जी, कमलेश गुर्जर जी, रामकेश जी, जय सिंह जी,
उनके वीडियो, वो जो लोग हमसे ऐसा कुछ लाभ ले रहे हैं उन लोगों के वीडियो आएंगे कुछ दिनों में ही। मैंने उनको कहा है कि जो आपने फोन पर हमको बताया है वो आप वीडियो बना के भेजें, ताकि हम सब लोगों को बताएं अगर ये जो खुश रहने का जो एक हमारा जो चेहरा है वो कितना लाभ लोगों को दे रहा है।
तेजराम जी। पता नहीं दिमाग तो किन में ज्यादा है।
<laughs> राम राम, दिमाग बराबर ही है सब।
<laughs> बराबर ही होता है सब में दिमाग।
और जब जुड़ जाते हैं तो ट्रांसफर होता रहता है आपस में।
<laughs> अब तो कम ज्यादा का कोई सवाल ही नहीं है। <laughs> बुधराम जी, राकेश जी, लाखाराम जी, सत्यनारायण जी, हरकेश जी,
<laughs> राम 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 राम, हरकेश जी राम राम,
मीना कुमार संतोष, सोनू जी, मनराज जी, प्रेम प्रकाश मीना जी,
राम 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 राम।
धन्यवाद जी, आप लोग हमें बहुत प्यार करते हो। राकेश गुर्जर जी, देवेंद्र जी, हरकेश जी, सतीश जी, विक्की,
हम इस लोक संस्कृति के माध्यम से इतना सम्मान पा रहे हैं, ये हमारे लिए सौभाग्य है। आप लोग इतना स्नेह कर रहे हो, इतना सहयोग दे रहे हो और इतना समर्थन दे रहे हो।
जय सिंह जी, दिलबर जी,
ये इतना ही स्नेह समर्थन M study को मिलना चाहिए और वो समर्थन ऐसे मिलेगा आप जितना ज्यादा शेयर करोगे, जितना ज्यादा पेज, व्हाट्सएप, ट्विटर जो भी है आपके पास सोशल मीडिया का साधन, उन सब जगह शेयर करोगे तो ज्यादा से ज्यादा लोग इस MSTD से जुड़ेंगे।
राधे श्याम जी, जल सिंह जी, राम राम जी, जल सिंह जी, सतीश जी, चेतराम जी जी, कालिया की काकी अच्छा लगता है आपको, धन्यवाद।
धन्यवाद, धन्यवाद जी।
मूलचंद जी,
<laughs> धन्यवाद धन्यवाद।
सत्य
आप लोगों ने ये जो मैसेज 40,000 लोगों तक पहुंचा चुके हो, और हम ये चाहते हैं कि ये 40,000 1 लाख होने चाहिए।
मुकेश मीना जी जी, मुकेश मीना जी दोनों एजुकेशन से नहीं है।
हम 10-15 मिनट और रहेंगे, उसमें ये 1 लाख क्रॉस हो जाना चाहिए।
मैं
आप कितना जल्दी करते हो।
धन्यवाद जी, पीली लुगड़ी धन्यवाद
धन्यवाद धन्यवाद।
जी। सफेद तौले और पीली लुगड़ी तो एक संस्कृति है।
सफेद तौलिया और पीली लुगड़ी एक लोक संस्कृति की पहचान है,
नेतराम जी धन्यवाद, राम राम जी। प्रियंका जी राम राम।
इसका सभी लोग सम्मान करें।
सतीश जी नई बहू जेठ से बोले धन्यवाद जी, अच्छा लगा वो आप।
अब आप ये घाघरा लुगड़ी और पहनने वाले को यूं अनपढ़ नहीं समझे, जो बगल में मेरे बैठे हैं ना वो MA Sanskrit और हिंदी से हैं।
रतन जी, विनोद जी,
<laughs> अभी जॉब में तो है ही, संस्कृत और हिंदी में MA है, शिक्षा शास्त्री करी हुए हैं।
चेतराम जी, गुलकेश जी, जय सिंह जी।
पहनावे से शिक्षा का स्तर तय न करें।
किसका चित्र पूछना चाह रहे हैं जय सिंह जी?
हाँ, क्या
इसका चित्र कहाँ मिलेगा?
किसका?
पूरा नहीं लिखा जय सिंह जी, आप पूरा लिखे हैं।
जय सिंह जी दोबारा लिखो मैसेज, क्या पूछना चाह रहे हैं आप?
हरिओम, हरिओम जी राम राम जी, हरिओम नीमली वाले जी, सत्यनारायण मीना जी।
राम राम हरिओम जी, राम राम। सत्यनारायण जी राम राम।
आप जॉब क्या करते हैं सर जी एंड मैडम जी?
हाँ
सर इसके लिए आपको deeprabhu dance studio channel पर जाना पड़ेगा।
मैं बता भी देता हूँ, उसमें देख लेना। वैसे मैं पुलिस में इंस्पेक्टर हूँ, मिसेज गवर्नमेंट टीचर है। हालांकि मेरा जॉब इन चीजों से ज्यादा ताल्लुक नहीं रखता, पर मैं उस विभाग की छवि भी सुधारने का कार्य कर रहा हूँ, जो सामाजिक सरोकारों से जुड़कर, क्योंकि पुलिस की छवि ऐसी है कि सामाजिक सरोकारों से ज्यादा लेना देना नहीं रखते।
चैप्टर कहाँ मिलेगा? जय सिंह जी,
मैं उस मिथक को तोड़ के और पुलिस की छवि भी अच्छी बनाना चाहता हूँ।
समर्थी लाल जी,
अगर हम लोग कानून व्यवस्था का काम तो करते ही है, सुरक्षा का काम तो करते ही है, पर साथ में हम सामाजिक सरोकारों से भी जुड़े हुए हैं, जिससे समाज को विभिन्न प्रकार के लाभ देते हैं।
समर्थी लाल जी कह रहे हैं जी आपकी मुस्कान अच्छी लगती है समर्थी लाल जी को।
धन्यवाद धन्यवाद। ये मुस्कान आपका ही स्नेह है।
चेतराम मीना जी जी धन्यवाद चेतराम जी, सबसे अच्छी जोड़ी का खिताब देने के लिए।
चेतराम जी धन्यवाद।
गुलकेश मीना जी thank you.
इस जोड़ी को शेयर करो आप, शेयर।
Pukhraj ji Ram Ram ji, Lekhraj ji, Suresh Meena ji, Budhram Marmar ji nice thank you.
Ram Ram ji, Suresh ji Ram Ram, Budhram ji Ram Ram,
Chhotu Saini ji Ram Ram ji, Manoj Kumar Meena ji, Dharam Singh Meena ji, Vinod Kumar Meena ji, Lekhraj ji, Satish
Chhotu Saini ji Ram Ram, Manoj ji Ram Ram, Dharam Singh ji Ram Ram, Vinod ji Ram Ram. ये बड़े बड़े ग्रुप, फेसबुक ग्रुप बने हुए हैं बड़े बड़े, इनमें आप शेयर करें।
बड़वा, कमलेश जी, इंद्रराज जी, लाला राम जी, गुलकेश जी,
सभी समाजों के बड़े बड़े ग्रुप है, मीना समाज के, जाट समाज के, सैनी समाज के, गुजर समाज के, ब्राह्मण समाज के, राजपूत समाज के बड़े बड़े ग्रुप बने हुए हैं।
जोड़ी सुपर, धन्यवाद। सतीश जी, RK जी धन्यवाद आपको भी।
उनमें सब जगह शेयर करें ताकि गरीब बच्चों को फायदा मिले M study का।
लेखराज जी, बालवीर जी, आपकी पहली वीडियो के बारे में बताओ जी आप।
इन भी
चेतराम डुमाला जी,
हमारा पहला वीडियो है नई बहू जेठ से बोले, और उस आपने एक फिल्म देखी होगी, नहीं देखी तो अब देख लेना, जरायम दादरसी नाम से फिल्म आई है, वो गोलछा सिनेमा में लगी थी।
चेतराम मीणा, जय सिंह जी, M study. हाँ जी
उसमें जो पहला गाना है नई बहू जेठ से बोले, उस गाने में जो अभिनय किया था वो हमने किया था और हमारा ही डांस है। और
जी, आप M study के जो कमेंट्स है वो भी पढ़ते रहे, उनमें आपको कई जानकारियां दी जा रही है।
हाँ, M study जो भाई सीएल जाट साहब आपको जानकारियां देते रहे, उनको भी पढ़ते रहे, उनका जवाब भी देते रहे।
राम राम जी, पीली लुगड़ी वाली भाभी जी का।
राम राम जी, राम राम जी,
चेतराम जी, पीली लुगड़ी वाला गाना अच्छा लगता, धन्यवाद।
धन्यवाद जी।
RT Meena जी नमस्कार, राम राम जी। प्रकाश चंद जी, राधे श्री सीरा जी, राम राम जी।
हाँ, ड्रेस कौन सी अच्छी लगती है हमारी? ड्रेस कौन सी अच्छी लगती है आपको?
प्रेम प्रकाश मीना जी, रखेंगे कभी प्रोग्राम ऐसा तिलवाड़ा गांव में।
बिल्कुल बिल्कुल, हमको समय मिलेगा तो हम अभी एक कार्य योजना बना रहे हैं।
राम भजन जी, सुनील मीना जी
रेलवे में अधिकारी है राम RP Meena ji, आप सब लोग जानते हैं। मीना समुदाय के लोग तो ज्यादातर उनको जानते हैं कि उनके क्या परोपकार के कार्य हैं और बहुत अच्छे अधिकारी है वो, हर जगह सहयोग करते हैं। RP Meena ji, रघुवीर प्रसाद मीना जी।
जी, राम किशन मीना जी लिख रहे हैं, आप दोनों को देखकर लगता है कि पति पत्नी कैसे खुश रहे ji.
हाँ, thank you thank you.
<laughs> इंदरराज जी, अविदेश, <laughs> बाबूलाल जी,
आप यही प्रेरणा लेके घर में शांति रह सकते हैं, शांति से रह सकते हैं। हम दोनों को देखकर आप घर में तो शांति से रह ही सकते हैं कम से कम, <laughs> ज्यादा कुछ नहीं कर पाए तो।
राम लखन जी, महेंद्र जी, विश्राम जी, Aruna Meena ji, thank you Aruna ji, Pilot Meena ji,
हाँ, railway के अधिकारी रघुवीर प्रसाद मीना जी, जो Meena समाज के बहुत अच्छे अधिकारी है, उन्होंने कार्य योजना बताई है मेरे को, जो हर जिले के अंदर लोक सांस्कृतिक महोत्सव का आयोजन, जिनके थ्रू हम लोगों को जागरूक कर सकते हैं, लोगों को सामाजिक बुराइयों से अवेयर कर सकते हैं।
Tulsi ji, Suman Jareda ji, Sumer Jareda ji, Hemraj ji, Birbal Meena ji नमस्कार जी, बीरबल जी, सभी को राम राम।
सरकार द्वारा विभिन्न कानून और वो जो भी कार्य योजना बनाई जा रही है उनका इफेक्ट कम हो रहा है, पर हम सामाजिक रूप से उनका इफेक्ट कर सकते हैं, हम सामाजिक रूप से लोगों को जागरूक कर सकते हैं ऐसी बुराइयों के खिलाफ।
योगेश बड़गोत्या जी, राम राम जी योगेश जी,
तो हम लोक संस्कृति का जो माध्यम है वो सबसे बढ़िया साधन है
केशराम जी धन्यवाद।
आपने धराड़ी प्रथा का नाम सुना होगा, ये सोशल मीडिया पर सबसे पहले इसका लेख हमने ही लिखा था। धराड़ी क्या है? धराड़ी वृक्षों से जुड़ने का एक साधन है, हर गोत्र का एक पेड़ होता है।
जी। तेजराम जी पुलिस पर भी एक बनाएंगे, एक पुलिस की छवि को ठीक करने के लिए जो।
पुलिस पे भी पुलिस की छवि को ठीक करने के लिए भी एक वीडियो आएगा, जल्दी आएगा, वो उसका सॉन्ग तैयार हो रहा है।
<laughs> बंटी जी राम राम जी सर।
अगर विभाग में जो लोग हैं वो कितने परिश्रम से काम करते हैं और फिर भी वो जिस सम्मान के अधिकारी है उनको वो सम्मान नहीं मिलता है, इसलिए इस विभाग की छवि सुधारने का कार्य भी हम गीतों के माध्यम से करने का उद्देश्य रखते हैं।
चेतराम जी, ब्रजमोहन जी राम राम जी नमस्कार सर।
और इस विभाग की कई ऐसी योजनाएं हैं जो कानून से संबंधित है, लोगों के सहयोग से संबंधित है, लोगों की सहायता से संबंधित है, उन पर भी आने वाले समय पर सॉन्ग और वीडियो आ सकते हैं।
सुरेश मीना जी को बुआ फूफा जी की जोड़ी धन्यवाद धन्यवाद। लाखा जी सुपर जोड़ी धन्यवाद।
धन्यवाद जी, धन्यवाद। राम राम जी।
रिंकू खाट जी अच्छी।
रिंकू जी खाट, खाट में मामी ससुरा मेरे।
<laughs>
खाट सोने वाले नहीं, गांव का नाम खाट है।
जी घनश्याम जी घूंघट प्रथा, इसको प्रथा नहीं कह सकते।
हाँ देखो क्या है, घूंघट प्रथा वैसे तो अपन एक उस विचार से देखते हैं तो उचित नहीं है, पर चूंकि अभी हमारे लोग इतने अवेयर नहीं हुए हैं इसलिए धीरे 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 वो कम होती जाएगी।
रिंकू खाट जी आपकी भाभी नहीं हूँ मैं, पहली बात तो बहन ही लगती होंगी क्योंकि मेरे मामा खाट में है।
रिंकू खाट जी, हाँ।
खाट गांव सवाई माधोपुर डिस्ट्रिक्ट में जो खाट गांव है, खाट कला, उसमें।
<laughs> हाँ। <laughs>
सुनील मीना जी नमस्कार जी। छगन लाल जी धन्यवाद सर।
और जो हमारे वीडियो में जो घूंघट करते हैं वो उस घूंघट का प्रतीक नहीं है हमारा। वो घूंघट करने का कारण ये है कि बहुत सारे ऐसे लोग सोशल मीडिया में जुड़े हुए हैं जो उन चेहरों को दूसरे ऐसे सॉन्ग पे लगा देते हैं जो अश्लील होते हैं, जो सम्मान के वो नहीं होते हैं, तो इसलिए हम वो चेहरा कम दिखाते हैं उसमें, ताकि वो गलत गीतों पर हमारा नहीं जोड़े।
शिवराज जी, छोटे लाल जी,
हम भी अपील भी करते रहेंगे क्योंकि हमारा जो उद्देश्य है वो समाज को जो लोकगीत है उनको उनकी छवि सुधारना है, अच्छे गीत लोगों के सामने लाना है।
छोटे लाल जी नमस्कार जी।
और इस लोक संस्कृति की जो कई लोग उस संस्कृति में ऐसे भद्दापन लाते हैं उन लोगों को भी हम प्रेरणा देने के कार्य करेंगे। जो लोग ऐसा कर रहे हैं वो अच्छे गीत गाएं और लोगों समाज को अच्छा संदेश दे, ऐसे गीत जिससे इस समुदाय की लोक संस्कृति को सम्मान मिले।
जी। कांग्रेस कार्यकर्ता जी ने एक ग्रुप में शेयर किया है, मीना ग्रुप में।
कांग्रेस कार्यकर्ता जी राम राम, किस ग्रुप में किया है?
<laughs> मीना ग्रुप है कोई।
हाँ,
दिनेश जी राम राम जी, दिनेश जाट जी,
ये फेसबुक में बड़े बड़े ग्रुप है, मीणा समाज ग्रुप, ये एक ट्राइबल लीडरशिप ग्रुप, ऐसे ग्रुप में जोड़ो, वो काफी बड़े बड़े ग्रुप है। उन ग्रुपों का में लोग, हमारे लोग बहुत सारे जुड़े हुए हैं, उनको मैसेज जाना चाहिए।
मीठा लाल जी, हुकुम मीना जी, सीमा जी, जितेश जी, सबको राम राम।
राम राम जी सबको राम राम, राम बज्जा जी राम राम,
राम भजन जी, सूरजमल जी, जयंती लाल चौधरी जी राम राम, जितेश जी, रोशन जी, पटवारी जी को राम राम, चेतराम जी,
राम राम जी, राम राम जी, चेतराम जी राम राम।
रिंकू जी।
M study live programme से जुड़ने वाले सभी मित्रों को हार्दिक शुभकामनाएं देते हैं। और अब हमारा समय आ गया आपसे विदा लेने का। आप लोग इस M study से जुड़कर भविष्य सुधारें और अपने मित्रों को ये जो वीडियो बन रहा है ये अभी शेयर करते रहें इसको। और आगे जब इस वीडियो, जब आप ऑनलाइन से ऑफ हो जाए तब आप इस वीडियो को और शेयर करें ताकि इसका लाभ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मिले। अब आपकी इच्छा अगर हो या आप ऐसी झलक लेना चाहते हैं तो M study से हमारा वो आपको <laughs> ऑनलाइन चल जाएगा। <laughs> हाँ, इसके जस्ट बाद में एक वीडियो आएगा हमारा, आप उससे एक मनोरंजन का और एक प्रेरणा का वो भी ले सकते हैं। जस्ट इसके बाद में एक वीडियो इस पे अपलोड होगा जो हमारे चैनल पे चला है, तो आप उसमें एक झलकियां भी इसमें देख सकते हैं।
जी, जो जुड़े हैं सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद सभी लोगों का।
कई लोगों का जवाब नहीं दे पाए हम, कई।
उन सभी लोगों से माफी चाहेंगे जो हमारी नजरों से स्पीड से निकल गए <laughs> क्योंकि ये जो ऑनलाइन का सिस्टम है उसको हम रोक नहीं पाते, वो तेजी से ऊपर जाते हैं। अब इतने लोग जुड़े, कमेंट कितने आ रहे होंगे आप देख सकते हो, तो इतने तेजी से पढ़ना हमारे लिए थोड़ा कठिन काम हो रहा है। तो ये प्यार जो मिल रहा है हम शुक्रगुजार है, हम आभार व्यक्त करते हैं। और आने वाले टाइम में आप लोगों से फिर जुड़ेंगे। और इस M study से जितना लाभ आप ले सकते हैं, जितना लाभ आप अपने मित्रों को दे सकते हैं, अपने गांव के लोगों को दे सकते हैं, अपने क्षेत्र के लोगों को दे सकते हैं, उतना दें आप। ये हमारा निवेदन है आपसे, आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी अगर आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ये लाभ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे। और आप लोग हमें आइकन के रूप में मान रहे हैं, हमको महसूस हो रहा है, तो ये जो वीडियो है ये भी आइकन बने, ये वीडियो भी एक लोगों के लिए उदाहरण बने। आगे हम परोपकार का कार्य कर रहे हैं, उनको उस कार्य को भी लोग कितना सराह रहे हैं। लोक संस्कृति का काम तो हम कर ही रहे हैं और हमारी जो लोकगीत और लोक नृत्य का जो कार्य है वो सभी समुदायों द्वारा सराहा जा रहा है। सभी समुदाय उसमें रुचि ले रहे हैं। हमारा चेहरा मानो या हमारा डांस स्टाइल मानो। एक और चीज मैं बताना चाह रहा हूँ, ये हमारा जो नृत्य है वो मीनावाटी कहलाता है, मीनावाटी लोक नृत्य। इस लोक नृत्य की पहचान लोगों में कम थी। हम इस पहचान को देश भर में कायम करना चाहते हैं। जैसे गुलाबों ने कालबेलिया नृत्य को पहचान दी है वर्ल्ड लेवल पे, हम कोशिश कर रहे हैं अब उसको स्टेट लेवल पे तो लाए कम से कम, और आपका स्नेह और समर्थन रहेगा तो हो सकता है ये राष्ट्रीय लेवल पर भी जाए। पर एक अब कई लोग ये भी सोचते होंगे हम एक ही स्टाइल रखते हैं, क्योंकि लोक नृत्य की एक स्टाइल होती है और आप कालबेलिया नृत्य देखते होंगे उसकी एक ही स्टाइल है, फिर भी लोग पसंद कर रहे हैं। तो हम भी मीनावाटी लोक नृत्य के थ्रू लोगों को ये बताना चाहते हैं कि हमारा लोक नृत्य भी एक पहचान है। हर समुदाय का एक लोक नृत्य होता है और वो हर समुदाय की लोक संस्कृति का सबको सम्मान भी करना चाहिए, क्योंकि सभी समुदायों की लोक संस्कृति मिलकर भारतीय लोक संस्कृति बनती है और भारतीय लोक संस्कृति का सम्मान करना हमारा दायित्व है। संविधान के मूल अधिकार और मूल कर्तव्य पड़े होंगे, मूल कर्तव्य में ये दायित्व है हमारा अगर हम लोक संस्कृति का सम्मान करें। जबकि हमारे पढ़े लिखे लोगों में एक मानसिकता घर कर गई, अगर लोक संस्कृति को दो दर्जे की चीज होती है, वो तो गांव के ग्रामीण लोगों, अनपढ़ हलवाई, रिक्शा चलाने वाले, मजदूरी करने वाले, उनका कार्य है, हमारा काम नहीं है। ये आपका भी उतना ही दायित्व है जितना उसका दायित्व है। वो बेहतर समझता है आपसे जो गांव में रहता है लोक संस्कृति क्या होती है। हम पढ़ तो गए, पर वो गांव में एक कहावत है, पढ़ तो गए पर गुणे नहीं। इसलिए मैं उन सबसे निवेदन करूंगा जो अच्छे जॉब पे, अच्छी पोस्ट पे है, लोक संस्कृति को नहीं भूले। ये गंवारपन नहीं है, ये उस भारतीय राष्ट्रीय लोक संस्कृति को आप सम्मान दे रहे हैं जो संविधान में दर्ज है। तो ये संविधान की भाषा है। ये जो लोक संस्कृति का सम्मान करना, ये संविधान में अधिकार और कर्तव्य दोनों है। तो आप अपने कर्तव्य का पालन करते हुए इस लोक संस्कृति, मैं उसी कर्तव्य का पालन कर रहा हूं अगर लोक संस्कृति का सम्मान करना है, और मैं उसको आगे बढ़ाने का कार्य कर रहा हूं। तो ये जो काम है ये संवैधानिक कार्य है और उसी को मैं बढ़ा रहा हूँ। उसमें आपका सहयोग और समर्थन मिलता रहे, आप लोग उसमें रुचि ले और उसको बढ़ावा दे। ये मैं कहूंगा कि उसमें अच्छी चीजें दे, अच्छे लोगों तक अच्छी चीज पहुंचाओगे तो सम्मान मिलेगा आपको। और उसका उदाहरण आप देख रहे हो, गीत बहुत लोग गाए हैं, बहुत लोग नृत्य भी कर रहे हैं, पर हर व्यक्ति हमसे जुड़ने का जो इच्छा रखता है उसका कारण यह है कि हम उसको बेहतर तरीके से प्रस्तुति उसका बेहतर तरीके से प्रस्तुत कर रहे हैं उसको। बाकी वही चीज है जो गांव के हर गांव में हर औरत हर आदमी जानता है इस नृत्य को, पर वो हिम्मत नहीं जुटा पाता इस प्लेटफॉर्म पर आने की, सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर आने की या लोगों को सामने मंच पे जाके देने की, क्योंकि हमारे लोगों में अभी तक वही मानसिकता है, अगर वो औरत कैसे नाचे, क्यों नाचे, ये नाचना ये तो खुशी का मामला है, लोक संस्कृति का मामला है। और ये जो लोक संस्कृति है ना, ये तो आत्मा का है, इसको आप शरीर से अलग नहीं कर सकते। अगर अलग कर रहे हो ना आप शरीर से, तो वो शरीर नहीं रहेगा। इसलिए आप इसको अपना दायित्व समझे, अपना धर्म समझे, अगर लोक संस्कृति के लिए कार्य करें, अच्छा काम करें, आप किसी की छवि खराब नहीं करें, आप किसी समुदाय विशेष पर टीका टिप्पणी नहीं करें, आप उसमें अच्छी चीजें गाएं, किसी बहन बेटियों के बारे में ज्यादा ऐसा टिप्पणियां न करें, क्योंकि लोक संस्कृति सम्मान दिलाने का कार्य करती है, बदनाम नहीं करती। इसलिए जो व्यक्ति इससे जुड़े हुए हैं वो गीत भी ऐसे ही गाए और उनकी हाव भाव, विचार और व्यवहार भी ऐसा होना चाहिए, क्योंकि ऐसा व्यवहार रखोगे तो आपको सम्मान मिलेगा, हर व्यक्ति सम्मान करेगा, हर समुदाय आपका सम्मान करेगा। फिर मैं पुनः याद दिलाता हूं आपको, क्योंकि मैं समापन की ओर चले गया था, वापस उसकी तरफ आ गया मैं, तो आपको फिर मैं आभार व्यक्त करता हूं अगर आपने इतनी देर झेला मेरे को <laughs> इतनी देर आप बोर हुए हो, खुश हुए हो।
<laughs> तो आप लोग इतने लोग जुड़े हुए हो, इतने कमेंट्स आ रहे हैं, तो वो बीच में जाना थोड़ा ठीक भी नहीं लग रहा था।
<laughs> अभी भी बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं, तो हम ये फिर वापस मन कर गया चलो और जुड़े रहते हैं, पर अब ये काफी वक्त हो गया, काफी लंबा वीडियो हो गया, और
हाँ, आप deeprabhu channel dance studio पर मिलेंगे आप लोगों से जल्दी।
अब हम deeprabhu dance studio मिलेंगे और जल्दी ही इस पे हमारा एक सॉन्ग जो प्रेरणादायक भी होगा वो आपको अभी देखने को मिलेगा। राम राम जी। जाट साहब, आपका धन्यवाद करेंगे हम अगर आपने हमको इस प्लेटफॉर्म पे ऐसा परोपकारी कार्य करने का मौका दिया, और आगे भविष्य में भी जब भी आपको ऐसी आवश्यकता हो तो हम तहे दिल से आपका सहयोग करने के लिए तैयार रहेंगे। और सभी बच्चों से मैं निवेदन करूंगा जो पढ़ने वाले छात्र हैं वो ज्यादा से ज्यादा जुड़े, इस वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद। राम राम।
राम राम।